नमस्कार, गुड इवनिंग, कैसे हैं आप? मैं हूं करण चौधरी और आप देख रहे हैं मोबी शिक्षा। गुड इवनिंग, नमस्कार, कैसे हैं आप प्यारे विद्यार्थियों? आज हमारी पॉलिटी 2.0 की क्लास स्टार्ट हो चुकी है। पॉलिटी 2.0 का मतलब है पॉलिटी 2.0, यानी इससे पहले मैंने आपको एक बार पॉलिटी पूरी पूरी पढ़ाई थी, लेकिन आपके बहुत सारे डाउट रह गए, आपकी बहुत सारी बातें रह गई, आपके बहुत सारे प्रश्न रह गए और आपकी बहुत सारों की जिज्ञासाएं रह गई और आपकी पॉलिटी कंप्लीट न होने के कारण इस बार मैंने पॉलिटी 2.0 यानी पॉलिटी का दूसरा अवतार आपके लिए शुरू किया है। आपका जो प्यार और विश्वास इस क्लास के साथ जुड़ा रहेगा तो डेली रात को शाम को 9 बजे मैं Karan Chaudhary polity 2.0 लेकर आपके बीच में उपस्थित होता रहूंगा। चलिए शुरू करते हैं सफर। ये सफर बिल्कुल थमना नहीं चाहिए और सफर बहुत ही बेहतरीन रहना चाहिए। प्यारे विद्यार्थियों, आप सभी हमारे साथ भारत के विभिन्न राज्यों से जुड़ चुके हैं। उत्तर प्रदेश, राजस्थान, बिहार, मध्य प्रदेश, उड़ीसा से विद्यार्थियों का क्लास में हार्दिक स्वागत है। तो आज हम पढ़ेंगे राज्य व्यवस्था शुरुआत से। देखो, पॉलिटी एक बहुत ही डायनामिक सब्जेक्ट है। आप एक कॉपी बना लें पॉलिटी के लिए। हम इस क्लास में लक्ष्मीकांत के साथ साथ पॉलिटी के विभिन्न डायमेंशंस कवर करेंगे। तो आज मैं आपको पढ़ाऊंगा, आज की क्लास में हम क्या क्या पढ़ेंगे। आज क्लास में हम जानेंगे पॉलिटी का अर्थ क्या है, पॉलिटी का बेसिक क्या है, पॉलिटी से आप क्या समझते हैं, पॉलिटी के मायने क्या हैं और किस प्रकार से पॉलिटी का आपको अध्ययन करना चाहिए। इन सारी चीजों का आज की क्लास में हम अध्ययन करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं, बिल्कुल बेसिक से, फंडामेंटल से। प्लीज सर शुरू से। ओके, बिल्कुल शुरू से शुरू की जा रही है। आपका चैट मुझे दिखता रहना चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। पॉलिटी 2.0 लिखा हुआ है बाय करण चौधरी। प्यारे साथ दोस्तों, सबसे मैं पहले पॉलिटी की बात आपके सामने करना चाहूंगा कि what is the polity subject, कि पॉलिटी नाम का विषय क्या है, कैसे पॉलिटी की शुरुआत हुई। आज आप रहते भारत नाम के देश पर, क्या दिक्कत है कोई? आज आप रहते भारत नाम के देश पर, आज आप रहते हिंदुस्तान नाम के कंट्री पर, ठीक है, आज आप इस देश में रह रहे हो, तो क्या शुरुआत से ऐसे देश हुआ करते थे? शुरुआत से तो प्रोविजन नहीं थे, ये प्रोविजन सारे के सारे बाद में आए। अब ये बाद में प्रोविजन आए तो किस प्रकार से प्रोविजन बने, क्या क्या चीजें बनी, कैसे हम कंट्री में रहने लगे, कैसे हम देश में रहने लगे और कैसे पॉलिटी का विस्तार इस प्रकार से हो गया कि संविधान बन गया, भारत बन गया, अमेरिका बन गई, ब्रिटेन बन गया, बांग्लादेश बन गया। शुरुआत में जब व्यक्ति पैदा हुआ था तो अकेला भूखा नंगा पैदा हुआ होगा। आप जरा सोच के देखिए। तो सबसे पहले जो कॉन्सेप्ट था वो शहर राज्य का था, यानी सबसे पहले इंसान छोटे छोटे शहरों में रहता था, छोटे छोटे से शहर जिसकी आबादी 100, जिसकी आबादी 500, जिसकी आबादी 200, ऐसी आबादी के छोटे छोटे शहरों में व्यक्ति पहले रहा करता था। हमारी टेक्निकल टीम आपके कमेंट्स ध्यान दे रही है, आप बिल्कुल टेंशन ना लीजिए। छोटे छोटे शहरों में व्यक्ति रहा करता था। जब रहने लगा तो पॉलिटी नाम का शब्द निकलकर कहां से आया? तो पॉलिटी की आप कई चीजों के नाम से पहले पॉलिटी का अध्ययन करते हैं। जनरली एक तो आप लोग कहते हैं सर पॉलिटी क्या है, पॉलिटी। तो पॉलिटी के तीन प्रकार के नाम आपके सामने रहते हैं। पॉलिटी, एक तो पॉलिटी राज्य व्यवस्था, सर ये क्या होती है हम इसको पढ़ेंगे क्या। एक होती है पॉलिटिकल साइंस, सर ये क्या होती है हम इसको पढ़ेंगे क्या। एक होती है संविधान कॉन्स्टिट्यूशन, सर ये क्या होता है हम इसको पढ़ेंगे क्या। ये आपके डाउट रहते हैं। तीसरा सर पॉलिटिक्स राजनीति विज्ञान, सर ये क्या होती है हम इसको पढ़ेंगे क्या। तो तीन प्रकार की आपकी चीजें होती हैं, ठीक है। पॉलिटी, पॉलिटिकल साइंस, संविधान और पॉलिटिक्स राज्य व्यवस्था। देखो जनरली हम जो अध्ययन करते हैं वो करते हैं पॉलिटी का। अब पॉलिटी क्या है? पॉलिटी होती है जनरली आप देखोगे कि आप जो पढ़ते हो लक्ष्मीकांत में भारत की राज्य व्यवस्था, राजनीति विज्ञान होती है जहां विभिन्न प्रकार की व्यवस्थाओं का अध्ययन किया जाता है, उसे राजनीति विज्ञान कहते हैं। संविधान होता है जहां पर सेट ऑफ रूल्स लिखे रहते हैं, और पॉलिटिक्स होती है राजनीति। जैसे मैं आपको एक तरीका से समझा दूं कि भारत में एक राष्ट्रपति है, एक प्रधानमंत्री है, ये भारत की पॉलिटी है, व्यवस्था चल रही है इसके अकॉर्डिंग। भारत में क्या नियम है, कैसे नियम के द्वारा भारत देश चलेगा, इसका वर्णन हमारे संविधान में है। और विभिन्न प्रकार के संविधानों को पढ़ेंगे तो उसका अध्ययन हमारे राजनीति विज्ञान में है। और भारत का प्रधानमंत्री कैसे चुनाव जीतता है, कैसे कोई मुख्यमंत्री बनता है, इसका अध्ययन करोगे तो आपको ये सारा का सारा अध्ययन राजनीति में देखने को मिलेगा। बात समझ में आई? समझ में आई? तो चलिए, तो यहां पर मैं आपको समझाता हूं कि पॉलिटी नाम का शब्द निकला कैसे है। पॉलिटी नाम का जो वर्ड है कि ड्राइव कैसे हुआ है, कैसे आप पॉलिटी को निकालते हो। तो पॉलिटी जो नाम का शब्द है, इस शब्द को आप देखेंगे तो दो शब्दों से मिलकर बना है। पहला शब्द आपके सामने निकलता है, जैसे मैं आपको कुछ चीजें समझाऊंगा, बड़े ध्यान से समझने की कोशिश करना कैसे निकलता है। तो पॉलिटी जो नाम का शब्द है ये पोलिस नाम के शब्द से निकला है, पोलिस। और पोलिस नाम के शब्द का मतलब था शहर राज्य, इसे क्या बोलते थे, सिटी स्टेट। तो जहां शहर राज्य की व्यवस्था के बारे में पढ़ाया जाता था उसे राज व्यवस्था कहते थे। फॉर एग्जाम्पल आपने जन्म ले लिया, अब पांच आदमी रहने लग गए, दस आदमी रहने लग गए, अब वो दस आदमी भाई साहब उनकी व्यवस्था होगी कि नहीं होगी? आप एक क्लास में बैठे हो, अब क्लास की व्यवस्था होगी कि नहीं होगी? सबके कमेंट पढ़ रहा हूं, गुड इवनिंग, नमस्कार, प्रणाम सभी को, क्लास पर ध्यान दें, व्यवस्था होगी कि नहीं होगी? तो पॉली मतलब पोलिस, और पोलिस क्या है? शहर राज्य। और शहर राज्य की व्यवस्था के बारे में जहां पढ़ाया गया उसे कहने लगे पॉलिटी। व्यवस्था कैसी कि छोटा सा राज्य, अब उसमें कौन शासन करेगा, कौन उसका राजा रहेगा, क्या उसमें नियम रहेंगे, नियम कैसे चलेंगे, व्यवस्थाएं कैसे चलेंगी, इसका नाम है पोलिस।
पॉलिटी। तो पॉलिटी नाम का शब्द पोलिस नाम के शब्द से निकला और पोलिस का बेसिक मतलब होता है शहर, राज्य। बोलो राधे राधे। ये प्रश्न एडवांस लेवल पर भी आजकल एग्जाम्स में पूछा जा रहा है। तो पोलिस मतलब शहर राज्य, तो ये हो गई। अब इसकी व्यवस्था के बारे में, शहर राज्य की व्यवस्था के बारे में जहां पढ़ते हैं उसी को आप नाम देते हैं गुरुजी पॉलिटी। ठीक है, उसको नाम क्या देते हैं? पॉलिटी। ठीक है, और आजकल क्या हो गया? आजकल शहर राज्य नहीं रहे, आजकल राज्य रह गए हैं, बड़े बड़े देश रह गए। तो बड़े बड़े राज्यों की व्यवस्था के बारे में जहां पढ़ते हैं उसे क्या कहते हैं? तो उसे कहते हैं गुरुजी पॉलिटी। क्या कहते हैं? पॉलिटी कहते हैं। दैट इज कॉल्ड पॉलिटी। उसी को आप नाम देते हैं पॉलिटी। तो जो ग्रीक राज्य थे, पहले दो प्रकार के राज्य होते थे। अब मैं थोड़ी सी एडवांस लेवल की चीजें आपको बताऊंगा कि आजकल जो मॉडर्न एग्जाम्स आपके कंडक्ट हो रहे हैं, चाहे वो यूपीएससी हो रहा है, चाहे पीसीएस हो रहा है, तो आजकल थोड़ी इंफॉर्मेशन ज्यादा पूछी जा रही है जो बेसिक से थोड़ी हटकर है। तो आप पॉलिटी का मतलब समझे, पोलिस मतलब पॉलिटी से निकल के आया गुरुजी शहर राज्य की व्यवस्था। तो ग्रीक राज्य थे, उन राज्यों में से पोलिस कहते थे, पोलिस P O L I S. और जो रोमन राज्य थे उसमें इसका नाम था रेस पब्लिका। एक प्रश्न पूछा गया है कि रोमन राज्यों में, रोमन राज्यों में छोटे देश को पहले क्या कहते थे? रेस पब्लिका। और ग्रीक राज्यों में से कहते थे राज्य स्टेटो यानी शहर राज्य। तो यह क्या हो गया? पॉलिटी। एक सिंपल भाषा में मैं समझा दूं कि गुरुजी पॉलिटी क्या है, तो बेटा देख, पॉली मतलब राज्य, पोली, पोली मतलब शहर राज्य या पॉलिस मतलब शहर राज्य। शहर राज्य की व्यवस्था के बारे में जहां पढ़ते हो उसको बोलते हो गुरुजी पॉलिटी। बात समझ में आई या नहीं आई? पॉइंट इज क्लियर और नॉट क्लियर? समझ में आ रहा है? बहुत ही बढ़िया, दैट इज कॉल्ड पॉलिटी। अब इससे आगे आप बेसिक मैटर देखोगे तो व्यवस्था क्या होती है। अब व्यवस्था में आप क्या पढ़ते हो? फॉर एग्जाम्पल किसी चीज की व्यवस्था आप पढ़ रहे हो, क्लास की व्यवस्था, देश की व्यवस्था, कानून की व्यवस्था, शहर की व्यवस्था, घर की व्यवस्था, गर्लफ्रेंड की व्यवस्था, बॉयफ्रेंड की व्यवस्था। व्यवस्था का मतलब क्या होता है? आपने कभी देखा गांव में बारात आती है, शादी विवाह में आप लोग जाते होंगे तो कहते हैं भाई व्यवस्था ठीक चल रही है, आपकी व्यवस्था कैसी चल रही है। व्यवस्था का मतलब क्या होता है? राज्य व्यवस्था। राज्य समझ में अभी आपके आएगा कि राज्य क्या है। तो राज्य की व्यवस्था, व्यवस्था मतलब क्या होती है प्यारे बच्चे? व्यवस्था का मतलब है नियम।
कानून, नियम जो होंगे, नियम हो गया या देश को चलाने के लिए, आप कह सकते हैं गुरुजी देश को चलाने के लिए उपयुक्त कानूनों और मौलिक नियमों को ही हम क्या कहते हैं, संविधान कहते हैं। उसके व्यवस्था के नियम और कानून जो होते हैं उन्हीं को आप संविधान नाम देते हैं। तो व्यवस्था क्या है? नियम और कानून है। बोलो हाँ या ना। क्या है? व्यवस्था। कानून का ही पालन जो है, नियम और कानून जो होते हैं उसे व्यवस्था कहते हैं। तो राज्य की व्यवस्था के बारे में, नियमों के बारे में, कानून के बारे में, संचालन के बारे में, देश के बारे में आप जहां पढ़ते हो उसे कहते हो राज व्यवस्था। अब ये बेसिक है, यहां से प्रश्न एग्जाम में पूछा गया कि पोलिस नाम का शब्द सबसे पहले कहां बना। ये प्रश्न एग्जाम में आया हुआ है, तो उत्तर होगा ग्रीक राज्यों को पहले पोलिस कहा करते थे। प्रश्न का उत्तर समझ में आ गया, आगे बढ़े। अब मेरे प्यारे साथियों, ये पॉलिटी का विकास कैसे हुआ, इस पॉलिटी का विकास हुआ कैसे, ये पूरा का पूरा पॉलिटी का जो सिस्टम है ये किस प्रकार से बना, ये पूरा का पूरा सिस्टम जो है किस प्रकार से बना, इस पॉलिटी का विकास हुआ कैसे, कैसे कैसे सिस्टम बना। मैंने कहा बेटा राज्य की व्यवस्था के बारे में जहां पढ़ते हो उसको आप क्या नाम देते हो गुरुजी, उसको हम पॉलिटी नाम देते हैं। तो राज्य, ये है राज्य। अब राज्य आप किसे कहेंगे? मैं आपसे कहूं बेटा राज्य की व्यवस्था, बोलो गुरुजी राज्य क्या है? क्या यूपी राज्य है, क्या एमपी राज्य है, क्या बिहार राज्य है, क्या छत्तीसगढ़ राज्य है, क्या राजस्थान राज्य है? नहीं। अगर आप राजनीति व्यवस्था के अकॉर्डिंग देखोगे तो इन्हें आप राज्य नहीं कहेंगे। इनके अकॉर्डिंग, राजनीति विज्ञान के अकॉर्डिंग भारत देश एक राज्य है। ये भारत देश के क्या हैं? भारत देश के अंग हैं। अब आप नोट्स कैसे बनाओगे? तो नोट्स आप बेसिक से बनाओगे। पहले आप बनाओगे पोलिस, जैसे मैंने आपको लिखाया कि P O L I S polity, notes में आप लिखते चलेंगे पोलिस, क्लियर। और पोलिस में मैंने आपको बनाया शहर राज्य, शहर राज्य। अब हम क्या पढ़ रहे हैं कि गुरुजी राज्य क्या है, राज्य क्या है। तो राज्य आप किसे कहते हो? तो राज्य के अंदर चार एलिमेंट बताए गए। कहा गया कि जिसके अंदर चार तत्व होंगे उसी को आप राज्य नाम देंगे। अभी चार तत्व कौन से कौन से बताए गए? कहा कि चार तत्व होंगे, चार एलिमेंट होंगे। एक पहले एलिमेंट का नाम है जनसंख्या, कि जी जहां पर जनसंख्या होगी। बोलो जी दूसरा, बोलो जी दूसरा है जहां पर भूभाग होगा। बोलो जी तीसरा, बोलो जी तीसरा वो है कि जहां पर क्या होगा, जहां पर संप्रभुता होगी। और चौथा, बोलो जी चौथा वो है जहां पर सरकार होगी। जहां ये चार एलिमेंट आपको देखने को मिलेंगे। एलिमेंट नंबर एक जहां जनसंख्या होगी, एलिमेंट नंबर दो जहां भूभाग होगा, एलिमेंट नंबर तीन जहां संप्रभुता होगी, और एलिमेंट नंबर चार जहां सरकार होगी। अब इसको कैसे समझोगे आप मेरे भाई?
देखो मेरी बात सुनो, सबसे पहले आदमी राज्य को कैसे बनाया? राज्य क्या होता है? जहां पर जनसंख्या हो। सबसे पहले जनसंख्या पैदा हुई, जहां 10 आदमी, 15 आदमी, 20 आदमी रहने लगे, आप कहने लगे गुरुजी यहाँ जनसंख्या हो गई। उस जनसंख्या का एक निश्चित भूभाग हुआ। ऐसा नहीं है कि भारत का भूभाग लंदन तक फैला होगा, उसका एक निश्चित क्षेत्र है। जैसे मैं भारत की बात करूं, अगर भारत एक राज्य है तो भारत के एक निश्चित क्षेत्र है जिसके अंदर हम लोग रहते हैं, ठीक है। संप्रभुता, संप्रभुता का मतलब होता है कंट्री की वो पावर या कंट्री की वो क्षमता, स्वयं का प्रभु होना, जिसका मतलब होता है कि कंट्री अपने आंतरिक और अपने बाहरी निर्णय लेने के लिए 100% संप्रभु हो। तो अपने स्वयं के निर्णय निर्माण करने की क्षमता को आप संप्रभुता कहते हैं। स्वयं का प्रभु होना, इसे कहते हैं आप संप्रभुता। इसके बारे में मैं आपको समझाऊंगा। स्वयं का प्रभु होना, स्वयं का प्रभु होने का मतलब है कोई देश अपने आंतरिक और अपने बाहरी निर्णय लेने के लिए अगर वो स्वतंत्र है, जैसे भारत की बात करें तो भारत उन्नीस सौ सैंतालीस में संप्रभु राष्ट्र बना। उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले हमारे पास भूभाग भी था और जनसंख्या भी थी, लेकिन हमारे पास संप्रभुता नहीं थी, ठीक है। हमारे पास संप्रभुता बिल्कुल भी नहीं थी। आज हमारे पास संप्रभुता है। हम अपने आंतरिक, हमारे देश में मोदी जी डिसाइड करते हैं कि ममता बनर्जी के साथ क्या करना है, या ये डिसाइड करते हैं कि हमें पाकिस्तान पर कब अटैक करना है। इसका निर्णय कोई और विदेश में बैठी सरकार नहीं लेती, इसका निर्णय हम ही ले रहे होते हैं। आगे आती है सरकार। सरकार मतलब गवर्नमेंट। तो उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले भी भारत में सरकार थी, लेकिन भारत एक संपूर्ण राज्य नहीं था। उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद 15 अगस्त के बाद आप देखोगे तो हमारा कंट्री पूर्ण रूप से राज्य में परिवर्तित हो गया। आज हमारे कंट्री में जनसंख्या भी है, सरकार भी है, संप्रभुता भी है और भूभाग भी है। अब मैं थोड़ी सी आपके सामने बातचीत करना चाहूंगा, और बातचीत करना चाहूंगा किस मामले में कि सर ये बताइए कि राज्य के चार तत्व किसने दिए। देखो यहां तक एसएससी का लेवल है, ये जो लेवल आप पढ़ रहे हो एसएससी का लेवल है। एसएससी सीजीएल ने कई बार प्रश्न पूछा है कि राज्य के कितने तत्व होते हैं। आप राज्य को एक्सप्लेन कर रहे हो ऐसे करके, कॉपी पे आप नोट्स बना रहे हो, गुरुजी राज्य के चार तत्व होते हैं। अब एसएससी सीजीएल ने पूछा है राज्य के कितने तत्व होते हैं, चार तत्व। ये एसएससी और जनरल एग्जाम की इंफॉर्मेशन है, आप मेरे से पढ़ रहे हो। तो राज्य के चार तत्व होते हैं, इसके दो विचारक रहे। पहली बात तो राज्य का जो कॉन्सेप्ट है वो आया शुरुआत में मैकेवली वगैरह ने दिया, बाद में मॉन्टेवीडियो कन्वेंशन हुआ 1933 में। तो मॉन्टेवीडियो कन्वेंशन आप लोग लिख सकते हो, Montevideo convention, Montevideo, Montevideo convention जो है ये इंपॉर्टेंट है।
ये हुआ था 1933 में, और इसके माध्यम से भी राज्य के चार तत्व निकले थे कि राज्य उसे कहेंगे जिसके चार एलिमेंट होंगे। क्या होंगे? जिसके चार एलिमेंट होंगे उसे आप क्या कहेंगे? राज्य कहेंगे। अब मैं आपके लिए शुरुआत करूंगा एक नई चीज की, और नई चीज क्या है? तो नई चीज है हमारी नई चीज polity gear up polity 2.0। ये जो गियर अप का जब साइन देखोगे पॉलिटी 2.0, इसका मतलब है कि पॉलिटी की कुछ ऐसी चीजें जो सामान्य एग्जाम से हटकर होती हैं। पॉलिटी गियर अप का मतलब होगा जहां पे मैं गियर अप का स्लाइड यूज करूंगा, इसका अर्थ है कि कोई ऐसी जानकारी मैं आपको देना चाहता हूं जो जानकारी सामान्य से बहुत हटकर है, यानी ऐसी चीज जिसको जानने के लिए आप अपनी कॉपी में मेंशन कर सकते हो गियर अप। अब गियर अप का मीनिंग है कि टॉप लेवल का कुछ मटेरियल जो मैं आपको देने वाला हूं। मोंटेवीडियो कन्वेंशन के बाद देखोगे। अब एक सिंपल सा फैक्ट आता है संप्रभुता को लेकर, क्योंकि संप्रभुता को लेकर आजकल बड़े प्रश्न एग्जाम में पूछे जा रहे हैं, चाहे वो पीटी एग्जाम हो, चाहे वो मेंस एग्जाम हो। राजस्थान के एग्जाम में पूछा गया कि भारत में लीगल संप्रभु कौन है। तो संप्रभुता के जो प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जा रहे हैं, इन प्रश्नों के उत्तर आपको किस प्रकार से एग्जाम में देने होंगे। चार पॉइंट समझ में आ गया। जो बच्चा तैयारी कर रहा है बेसिक एग्जाम्स की, या जो बच्चा, ये कैमरा जूम आउट हो रहा है, ठीक है, जो बच्चा तैयारी कर रहा है बेसिक एग्जाम्स की, कैमरे को हम कल सही करा लेंगे, आज के लिए माफ कर दे हमें। या जो बच्चा तैयारी कर रहा है general exam, UP police, sub inspector, PCS तक की, तो उसके लिए जो मैंने पढ़ाया है सामान्य था। अगर आप गियर अप को पढ़ते हो तो इसका मतलब है कि आप एक लेवल से ऊपर जाना चाह रहे हो। यहां पर मैं कुछ ऐसी बातें आपको बताऊंगा जो आपके एग्जाम में बहुत बेहतरीन लेवल पे काम आ सकती हैं। संप्रभुता जो होती है, इसके आजकल कई सारे प्रकार आपको एग्जाम में देखने को मिले होंगे। एक आप सुनते हो आंतरिक संप्रभुता, एक आप सुनते हो बाहरी संप्रभुता, एक आप सुनते हो नामात्र की संप्रभुता, एक आप सुनते हो लोकप्रिय संप्रभुता, एक आप सुनते हो वास्तविक संप्रभुता, एक आप सुनते हो कानूनी संप्रभुता। इनसे एग्जाम में बार बार प्रश्न आपको देखने को मिल रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको समझाना चाहूं कि भारत में आंतरिक संप्रभुता जो है, आंतरिक संप्रभुता, ये आंतरिक संप्रभुता का मतलब क्या हुआ? अगर कोई कंट्री संप्रभु है, जैसे भारत संप्रभु है, तो भारत अपने आंतरिक निर्णय लेने के लिए स्वतंत्र है। हमारे देश के अंदर क्या होगा इसका निर्णय हम लेते हैं, तो इसे कहते हैं हम भारत आंतरिक रूप से कैसा कंट्री है, संप्रभु कंट्री है। हमारे देश में बाहर क्या होगा इसका निर्णय हम लेते हैं, तो इसका अर्थ है कि हम बाहरी रूप से भी संप्रभु हैं, हम किसी के अंडर काम नहीं करते, हम एक्सटर्नली और आउटरनली हम दोनों प्रकार से कैसे कंट्री हैं, हम संप्रभु कंट्री हैं। किसी का हमारे ऊपर प्रेशर नहीं है, हमारा देश जो है संप्रभु राष्ट्र है, हम अपने अकॉर्डिंग चीजों को हैंडल करते हैं।
आजकल प्रश्न आ रहा है कि भारत में नामात्र का संप्रभु कौन है? तो देखो, नामात्र का संप्रभु की बात करें भारत में तो भारत का राष्ट्रपति नामात्र का संप्रभु है, यानी इंडिया में president is a nominal head, क्योंकि रियल जो पावर है वो किसके अंदर नेट है? प्राइम मिनिस्टर। भारत में प्राइम मिनिस्टर जो है ये रियल हेड है। अब एक प्रश्न एग्जाम में आता है कि भारत में लोकप्रिय संप्रभुता का निवास किसके अंदर होता है? लोकप्रिय, या आपसे पूछे कि भारत में संप्रभुता का लोकप्रिय निवास किसके अंदर है, तो भारत में देखो संप्रभुता की जो परिभाषा है, सबसे पहले मैं आपके सामने बात करूं तो संप्रभुता की जो परिभाषा दी थी ये ऑस्टिन की परिभाषा है। और ऑस्टिन कहता है कि संप्रभु का मतलब ऐसा एक व्यक्ति जो सामान्य से ऊपर है और सारे निर्णय लेने की क्षमता उसके अंदर निहित है। तो भारत में निर्णय निर्माण की जो पावर है, भारत एक लोकतांत्रिक कंट्री है और डेमोक्रेटिक कंट्री में जो जनता है इसकी सरकार को चुनती है, तो अल्टीमेट जो पावर इंडिया में निवास करती है, भारत में जो लोकप्रिय संप्रभु है वो भारत की जनता है। ये बहुत ही प्यारा प्रश्न आपके एग्जाम में आजकल मिलता है, भारत की जनता भारत में लोकप्रिय रूप से संप्रभु है, आप इसको लिख सकते हो। अब आता है भारत में कानूनी रूप से संप्रभु कौन है, यानी जिसके ऊपर कोई कानून चलेगा ही नहीं, वो कौन सी संप्रभुता है? तो कानूनी रूप से जो संप्रभुता है वो कौन है? वो भारत का संविधान है। अब इसमें वही प्रकार के विचार हैं। अगर मैं इसको मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से लेकर चलूंगा तो यहीं से एक डायमेंशन निकलेगी जो मैं आगे आपको पढ़ाऊंगा। कुछ लोग कहते हैं कि संविधान संप्रभु है लेकिन संविधान को बदलने की शक्ति हमारे संसद के पास है। तो कुछ किताबों में आपको लिखा दिखा मिलेगा कि भारत में कानूनी संप्रभुता का जो स्रोत है वो भारत का संसद है। तो कुछ लोग ये कहते हैं कि संसद में तो भारत की जनता अपने लोगों को भेजती है, तो इसका मतलब जनता हमारे कंट्री में सबसे ज्यादा पावरफुल है। एकदम सत्य है। कुछ लोगों का ये मानना है कि भाई संसद अगर संविधान में परिवर्तन करता है और संप्रभु कानूनी संप्रभु है तो संसद के द्वारा किए गए परिवर्तन को न्यायपालिका क्यों रोक देती है? इसका मतलब है कि भारत में कानूनी संप्रभु न्यायपालिका है। तो ये सब डायमेंशन मेंस में काम आती हैं। आप इतने कंफ्यूज मत होइए, आप सीधा सीधा एग्जाम्पल समझिए। जो मैंने आपको चार बातें लिखाई हैं, आंतरिक, बाहरी, नामात्र, लोकप्रिय, वास्तविक और कानूनी, इस संप्रभुता का स्रोत कौन कौन है। ये एक डिबेटेबल मुद्दा फिर हो जाता है कि भारत में वास्तविक संप्रभुता किसके अंदर है। यहां पर राजनीति विज्ञान आपके सामने इन्वॉल्व हो जाती है और राजनीति विज्ञान इन्वॉल्व होने के बाद आप डायमेंशन को एक्सप्लोर कर रहे होते हो। ग्रेनविल ऑस्टिन बिल्कुल आप सही बोल रहे हो, उसी ने संप्रभुता की एक परिभाषा सबके सामने सबसे पहले रखी थी। तो मुझे लगता है अब सभी विद्यार्थियों को एक पॉइंट तो बड़े आसानी से क्लियर है। सभी विद्यार्थी इस बात से सहमत हैं और क्लियर है कि गुरुजी हाँ, बीच बीच में क्वेश्चन आता है तो क्वेश्चन में पूछ रहा हूं ना बेटा, क्वेश्चन कैसे बनेगा, क्वेश्चन देख कैसे बनेगा, बड़ा सिंपल बनेगा कि भारत में, भारत में नामात्र की संप्रभुता किसके अंदर निहित होती है? Who is a nominal head in India? उत्तर क्या होगा? राष्ट्रपति। भारत में लोकप्रिय संप्रभुता किसके अंदर निहित है? उत्तर क्या होगा? भारत की जनता। भारत में कानूनी रूप से कौन संप्रभु है? उत्तर क्या होगा? भारत का संविधान। भारत में वास्तविक रूप से कौन संप्रभु है? उत्तर क्या होगा? Prime minister. बहुत सिंपली बात समझ में आ रही है। तो ये क्या हुई राजनीति विज्ञान की बेसिक इंफॉर्मेशन मेरे प्यारे साथियों, आपने पढ़ ली और आपने जान ली। अब एक मोटी सी बात मैं आपको और बताना चाहूंगा जो आपके बड़े काम की है। बड़े काम की क्या है कि राजनीति विज्ञान में दो तीन विचारक हैं जो आपको जनरल एग्जाम में पढ़ने होते हैं। बेटा पीपीटी से नहीं पढ़ाएंगे हम, थ्योरी से पढ़ाएंगे, लिख के पढ़ाएंगे हाथ से। लेकिन ये क्या है, बेसिक स्लाइड है, इसमें क्या होगा आपको इंटरेस्ट पैदा हो जाएगा, तो हम आगे से हाथ से लिख के पढ़ाएंगे। तो इसमें कुछ ऐसा खास है नहीं, बहुत बेसिक बेसिक चीजें हैं जो हमने पीपीटी में डाली हैं। अगर मैं बात करूं आपके सामने सुकरात की, एक एक थिंकर को समझिए। जब राजनीति विज्ञान के विकास की बात आई कि राजनीति विज्ञान का विकास कैसे होगा, यानी अब आपके सामने दो बातें क्लियर है। अगर मैं आपसे पूछूं जोर लगा के कि राज्य क्या है और मैं आपसे पूछूं व्यवस्था क्या है, क्या ये दोनों बातें सभी को क्लियर है? क्या आप सभी जानते हैं राज्य क्या है? बोलो हाँ या ना। अगर क्लियर है तो सभी यस यस लिखें कमेंट में, सभी कमेंट में यस यस लिखें। आपको क्लियर है कि राज्य क्या है? सभी बच्चे जानते हैं कि राज्य क्या है? हमारा टेलीग्राम का लिंक पिन है भाई क्लास में। सभी को विद्यार्थियों को पता है राज्य क्या है, एकदम क्लियर है आपको राज्य क्या है? राज्य, राज्य किसे कहते हैं? एकदम थम्स अप भेजें सभी के सभी, thumbs up thumbs up thumbs up सभी के सभी। नोट्स बनाते चलिए, इसलिए व्यूज नहीं। सर पॉलिटी आपके चैनल पे नोट्स बनाने हैं, भाई आप नोट्स बनाइए ना यार मेरे दोस्त, आप नोट्स बनाइए ना प्रॉपर। सभी को क्लियर है राज्य क्या है? राज्य, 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 यस यस। स्पीड से कमेंट आने चाहिए, फाड़ू तरीका से, स्पीड से। राज्य क्या है सभी को पता है। व्यवस्था क्या है? व्यवस्था मतलब कानून, सभी को पता है। बोलो गुरुजी हाँ, थम्स अप बेटा सभी के सभी, लाल कर दिया करो सभी के सभी। अब राज्य व्यवस्था में विकास की बात आई, कहा कि छोटे छोटे राज्य हैं, अब इसका विकास कैसे होगा? अब इसका विकास कैसे होगा, कैसे इसका डेवलपमेंट होगा, कैसे इसका विकास होगा, कैसे व्यवस्था फैलेगी? तो भैया इसके लिए विचार आया कि व्यवस्था कैसे फैलेगी, तो इसके लिए लोग थिंकर पैदा हुए। जैसे मैं कहूं कि फिजिक्स में अगर कोई कह दे कि जी ऊपर से क्या हुआ, कोई कह दे कि जी ऊपर से क्या हुआ, ऊपर से गुरुजी बॉल गिरी और नीचे टपक गई, तो इसी ने कहा कि गुरुजी यही पूरी फिजिक्स है।
भाई यू कैसी फिजिक्स है, ये तो फिजिक्स नहीं है सकती है। तो सबसे बड़ी बात है, मैं कह दूं बेटा राज्य की व्यवस्था ही पॉलिटी है, तो गुरुजी ये तो पॉसिबल नहीं है। तो बहुत सारे विचारक आए। सबसे पहले एक आदमी आया जिसका नाम था सुकरात। देखो इसने बड़ी इंसानियत की काम की, और मैं क्यों पढ़ा रहा हूं, क्योंकि आजकल बीपीएससी, दिल्ली पुलिस, रेलवे, चपरासी, थानेदार, कांस्टेबल, हवलदार, इन सारे एग्जाम में प्रश्न बन रहा है सुकरात से। बहुत ही बेसिक प्रकार के प्रश्न बन रहे हैं सुकरात से। बेटा आप कई बार कुमार विवेक इस बार तू कॉपी बना ले, मैं इस बार पॉलिटी पूरी फ्री पढ़ा रहा हूं, ये मैंने निर्णय लिया है, तू कॉपी बना ले, तेरी कॉपी खराब नहीं जाएगी। जितनी तेरी कॉपी उससे कई गुना तो मेरा ट्रेलर महंगा था, और ट्रेलर में मैंने बोला था बना ले अपनी कॉपी, तो विवेक कॉपी बना ले, बाद में मत कहना मुझसे। समझ में आ गया? चल, तो अब क्या है कि इसके लिए कुछ विचारक पैदा हुए, जिन विचारकों ने कहा कि हम स्टडी करेंगे कि भाई क्या मामला है। तो उसमें सबसे पहले आदमी पैदा हुआ जिसका नाम था सुकरात, सोक्रेटिस। इसने बड़ी आपके काम की बात करी। बेटा एसी वेसी चला दो थोड़ा सा। सुकरात ने बड़ी काम की आपके बारे में बात करी। सुकरात पहला विचारक था जिसने कहा भैया कि आदमी जो होता है राज्य का गुलाम नहीं है। अब एक बात सोचो, देखो आप एक, एक चीज इमेजिन करो, आज आप भारत देश में रहते हो, पहले मुझे बताओ हाँ या ना, यस या नो। आप भारत देश में रहते हो, बोलो हाँ गुरुजी। आप भारत देश में रहते हो तो भारत देश में अब आप अपनी मर्जी के मालिक हो क्या? नहीं। क्या आप रोड पे जाओगे ऐसे करके मोटरसाइकिल चलाओगे कि मैं तो लड़की घुमा रहा था, पानी पूरी खा रहा था, इसको मिर्ची लगी तो मैं क्या करूं? सरकार आएगी आपके पास, राज्य आएगा और दो तीन डंडे देगा। पुलिस वाले कौन है? राज्य है। तो आप बोलो गुरुजी ये तो बहुत गलत है। तो भाई व्यक्ति तो नंगा पैदा हुआ, अब राज्य कहां से बन गया, उसको कैसे बांध लिया? एक बच्चा हमारा शौर्य पैदा हुआ है, एकदम नंगा हंसता खेलता, इसको बाहर जाएगा तो बेटा ये पुलिस वाले, ये हेलमेट लगाना है, ये सारी समस्याएं कहां से इसके अंदर आ जाएंगी भाई? तो ये समस्याओं के लिए कुछ विचारक पैदा हुए। एक का नाम था सुकरात, सबसे पहले दुनिया में पैदा हुआ, हंसता खेलता सा आदमी, और इसे किसी से मोहब्बत हो गई। ओहो, जब इसको किसी से मोहब्बत हो गई तो बस हुआ क्या कि जैसे इसे मोहब्बत हुई, राजा ने कहा कि हमारे देश में चुम्मा चाटी अलाउड नहीं है। सुकरात ने कहा कि हे राजन, मैं तो फ्री पैदा हुआ हूं। राजन ने कहा कि तुम फ्री पैदा हुआ हो, किसने कहा? सुकरात बोला हे राजन, हम जब धरती पर उतरे तो हमारे माँ बाप ने कहा कि बेटा तुम फ्री हो, तुम स्वतंत्र देश में पैदा हुए हो। राजन बोला बेटा ऐसा नहीं है। अब एक युद्ध छिड़ा, लोगों ने कहा कि व्यक्ति इंडिपेंडेंट है, कि भैया राजा भगवान की प्रकृति का दिया हुआ है। कुछ लोग बोले अरे नहीं, राजा तो भगवान ने भेजा है, राजा तो भगवान का रूप है, मोदी आदमी नहीं है, मोदी तो परम आत्मा है, भगवान है। मोदी बाबा ने अगर कह दिया कि थाली बजाओ और जिसने नहीं बजाई तो ये मान के चलो भगवान गुस्सा हो जाएंगे, कहेंगे मेरे पुत्र की बात नहीं मानी।
ऐसी बातें सुन के मेरे प्यारे विद्यार्थियों, और हुआ क्या कि सुकरात जो है, सोक्रेटिस जो है, इसको राजा से इसकी नहीं बनी, इसने राजा के खिलाफ आवाज उठाई कि ये राजा कैसा राजा है जो हमें अपनी मोहब्बत से दूर करता है। राजा ने सुताई करी सुकरात की, सुताई करी सुकरात की, तो सुकरात मेंटली डिस्टर्ब ऐसे होने लग गए। लोगों को ऐसा लगा सुकरात ने राजा की खूब बुराई की, दुनिया में एक पहला ऐसा आदमी पैदा हुआ जिसे आज आप बीजेपी के खिलाफ भी बोल दो तो लोग कहेंगे बड़ा नीच निकम्मा देशद्रोही आदमी है। उसी प्रकार से सुकरात ने राजा की बुराई करी, तो राजा की जब बुराई की, देखो ये बात हंसी मजाक वाली नहीं है, it's a conceptual clarity is to make you understand कि why you read to polity. आप राज्य की व्यवस्था के बारे में पढ़ रहे हो तो व्यवस्था में आप बड़े हो या देश का राजा बड़ा है? आपने मोदी जी को चुना है तो which one is superior, Modi and you? इस पर बड़ी डिबेट है। कुछ लोग कहते हैं कि सरकार हमारे लिए, कुछ लोग कहते हैं नहीं हम सरकार के लिए हैं, कुछ लोग कहते हैं हम हम मोदी साहब हमारे माई बाप हैं, कुछ लोग कहते हैं कि मोदी जी को हमने चुना है। तो there are two concept, is a claritical concept, बहुत अलग सी बात है, बेसिक सी पॉइंट है। तो नाउ यू अंडरस्टैंड. तो सुकरात ने बोला कि राजा खिलाफ है। सुकरात एक पहला विचारक हुआ जिसने राजा के खिलाफ आवाज उठा दी, और जब सुकरात ने राजा के खिलाफ आवाज उठा दी तो सुकरात पूरी जगह पे पॉपुलर हो गया। और जो सुकरात ने बातें कही कि राजा ऐसा होना चाहिए, राजा वैसा होना चाहिए, इन सारी बातों पे लोगों का पहली बार गौर गया कि अरे सुकरात तो बड़ी अच्छी बात कह रहा है। सुकरात की सारी बातों को सुकरात के एक शिष्य हुआ जिसका नाम था प्यारे बच्चों प्लेटो। आप ऐसी प्रकार से लिखते चलेंगे कॉपी पे, कोई इफबट मत कर देना, एक भी लाइन इधर उधर हुई तो एग्जामिनर आपके साथ गोली खेल जाएगा, एग्जामिनर आपका मजा ले जाएगा। ठीक है, यही कॉपी आपके मेंस के लिए मैं इसमें ड्राइव करूंगा डेरिवेशंस पॉलिटी के, और यही कॉपी प्रीलिम्स में काम आएगी किसी भी एग्जाम में। अब क्या हुआ, तो राजा ने कहा कि भैया हम तो जो है, अब प्लेटो एक लड़का था जिसने सुकरात की सारी बातों को सुना। सुकरात पढ़े लिखे नहीं थे, यानी आप कह सकते हो कि सुकरात निरक्षर थे। प्यारे विद्यार्थियों, निरक्षर में और अनपढ़ में बेटा अंतर होता है। निरक्षर होता है जिस आदमी को अक्षर का ज्ञान ना हो, और अनपढ़ होता है जो आदमी के अंदर थोड़ा पढ़ाई लिखाई का सामाजिक ज्ञान ना हो, चीजों से पता ना हो बेटा। इसके शिष्य का नाम था प्लेटो। सुकरात ने जब प्लेटो ने सुकरात की सारी बातों को सुना और प्लेटो ने कहा कि ये आदमी हंड्रेड परसेंट सही बात कह रहा है, तो the dialogue of Socrates and Socrates and Plato, सुकरात ने जो कहा प्लेटो ने सब लिखा, प्लेटो ने सब लिखा। जैसे मान के चलो मैं सुकरात हो गया और तुम मेरे कौन हो गए, प्लेटो हो गए।
जब सब लिखा तो प्लेटो ने सारी बातें किताब में लिख दी। इस किताब का नाम था द रिपब्लिक। इस किताब का नाम था द रिपब्लिक। द रिपब्लिक नाम की किताब में प्लेटो ने अरस्तु की, सॉरी, प्लेटो ने सुकरात की सारी की सारी बातें लिख दी। ओहो हो हो, सारी की सारी बातें लिख दी और प्लेटो की समझ में बातें नहीं आई तो प्लेटो ने बातों को समझने के लिए एकेडमी खोल दी, जिस एकेडमी का नाम था द एकेडमी. अब कुछ प्यारे बच्चे सोच रहे होंगे कि द एकेडमी गुरुजी कहां पर है? एथेंस में। अब कुछ मेरे प्यारे विद्यार्थी सोच रहे होंगे जो तैयारी कर रहे होंगे पहली बार और कह रहे होंगे गुरुजी हमारी समझ में नहीं आया, आप तो प्लेटो प्लेटो खेल गए। और मेरे प्यारे बच्चे एक बार रिवाइज कर, मैंने क्या पढ़ाया? अरे बावले, मैंने तो वो पढ़ाया जो आज से एक साल के बाद तेरे पेपर में आएगा। ये ल्यूसेंट, ये लक्ष्मीकांत, इनसे पेपर नहीं बनने वाले बेटा। क्या पढ़ाया मैंने? पॉलिटी पॉलिस से निकली और राज्य क्या है, इसके चार तत्व होते हैं। बोलो हाँ या ना? बोलो बेटा पहला कौन सा? राज्य का जनसंख्या। बोलो दूसरा कौन सा? गुरुजी संप्रभुता। तीसरा कौन सा? भूभाग। और चौथा कौन सा? सरकार। मैंने कहा बेटा इस राज्य के अध्ययन के बारे में कुछ विचारक पैदा हुए, जिसमें से पहले विचारक का नाम क्या था? बोला गुरुजी सोक्रेटिस था, सुकरात था, अनपढ़ था। इसका शिष्य कौन बना बेटा? प्लेटो बना। जो सुकरात ने कहा, प्लेटो ने मेरे प्यारे बच्चे सब लिखा। किताब का नाम क्या पड़ा? बोला गुरुजी किताब का नाम पड़ा the Republic, the Republic, the Republic. Telegram channel का लिंक नीचे दिया है, ज्वाइन कर लेंगे सभी के सभी। और इसने अकेडमी खोली, इस अकेडमी का नाम क्या था? The academy. अब इस द अकेडमी में बेटा राज्य की पढ़ाई होती थी। किसकी? राज्य की। कि राज्य क्या होता है? राजनीति विज्ञान की पढ़ाई होती थी द अकेडमी में। अब इसी द अकेडमी में से एक विचारक निकला, एक लड़का निकला जिसका नाम था मेरे प्यारे बच्चों अरस्तु। अब देखो आपको पीपीटी का मजा आएगा। अब कहें गुरुजी पीपीटी बड़ी अच्छी चीज है, सब कुछ क्लियरली क्लियरली दिख रहा है। इसका नाम था अरस्तु। अरस्टोटल वो आदमी निकला जो राजनीति विज्ञान को एकदम चरम पर ले गया। अरस्तु ने क्या किया, इसने सबसे पहले किताब लिखी जिसका नाम था द पॉलिटिक्स। द पॉलिटिक्स मतलब राजनीति की भयंकर किताब द पॉलिटिक्स। तो इसने पॉलिटिक्स नाम के शब्द का पहली बार इस्तेमाल किया। लोगों ने कहा मिल गया। बोलो क्या? बोलो मिल गया जी, मिल गया। बोलो क्या मिल गया? बोलो मिल गया सब्जेक्ट का जनक, सब्जेक्ट का पिता। इसी को कहते हैं फादर ऑफ पॉलिटिकल साइंस। बेटा प्रश्न बड़ा आसान पूछा जाता है एग्जाम में, फादर ऑफ राजनीति विज्ञान का जनक कौन है? ऑप्शन में देगा आपके अरस्तु, प्लेटो, सुकरात, सिकंदर। उत्तर क्या होगा? अरस्तु। क्वेश्चन पूछेगा बेटा प्यारे बच्चों, अरस्तु द पॉलिटिक्स किसकी किताब है? उत्तर क्या होगा? अरस्तु की किताब है द पॉलिटिक्स। प्रश्न पूछेगा द रिपब्लिक किसकी किताब है? उत्तर होगा गुरुजी प्लेटो की बुक है द रिपब्लिक। एक किताब का और नाम बता रहा हूं द लॉज। ये किताब बड़ी फेमस है द लॉज।
आजकल एग्जाम में पूछी जा रही है द लॉज किताब के भी लेखक प्लेटो हैं। इसके भी लेखक कौन है मेरे प्यारे बच्चों? प्लेटो है, प्लेटो। अब एक बात सोचो, अरस्तु राजनीति विज्ञान का जनक। अब मान के चलो कि मुझे पॉलिटी आती है तो मेरे शिष्य पॉलिटी के क्या होंगे? खिलाड़ी होंगे। जब मुझे पॉलिटी आती है, मेरे शिष्य पॉलिटी के खिलाड़ी होंगे। जिसके, जिस शिष्य के गुरु को राजनीति विज्ञान का जनक कहा जाए उसका शिष्य पूरी दुनिया जीत लेगा। और अरस्तु का बेटा शिष्य कौन हुआ गुरुजी? इसका नाम क्या था? तो बेटा इसका नाम था अलेक्जेंडर द ग्रेट। नाम क्या था बेटा? इसको बोलते थे आप लोग सभी लोग सिकंदर महान। क्या नाम था मेरे प्यारे बच्चों? सिकंदर महान। गुरुजी सिकंदर महान। तो प्रश्न किस प्रकार से एग्जाम में आता है गुरुजी? सिकंदर महान ने दुनिया जीत ली, दुनिया। सुकरात कहता था राजा को प्यार करना चाहिए, प्यार। प्लेटो ने कहा कि राजा अच्छा होना चाहिए, अच्छा पढ़ा लिखा, इंसानियत वाला। अरस्तु ने कहा राजा होना चाहिए मोदी टाइप, आती हो करना राजनीति। सिकंदर ने कहा nothing is impossible in this world, इस दुनिया में कुछ भी इंपॉसिबल नहीं है, दुनिया की हर चीज को आप जीत सकते हो। अब प्यारे बच्चे प्रश्न कैसे आएगा? मैं इस क्लास को कांस्टेबल से पढ़ा रहा हूं और IAS तक के लिए पढ़ा रहा हूं। इस बात की मैं गारंटी दे रहा हूं कि किसी भी परीक्षा में आप बैठोगे तो पॉलिटी के सवाल आपके सामने झुक के आपको प्रणाम करेंगे और आप, आप कहोगे आ गया तू, चल ठीक है। सुनो बड़े ध्यान से बेटा, बड़े ध्यान से सुनो। प्रश्न बनता है एग्जाम में कि नीचे दिए गए विचारकों को क्रम से लगाएं। प्रश्न बनेगा आपके एग्जाम में नीचे दिए गए विचारकों को क्रम से लगाएं। तो आपको ये विचारक जो होंगे क्रम से लगाने होंगे। जैसे ऐसे करके दे देगा, नीचे दिए गए विचार को क्रम से लगाएं, तो एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर और चार नंबर। या प्रश्न आपके एग्जाम में बनता है इस प्रकार से कि सुकरात के शिष्य का नाम क्या था, तो आप उत्तर दोगे प्लेटो। ये प्रश्न बन गया। प्लेटो के शिष्य का नाम क्या था? अरस्तु। अरस्तु के शिष्य का नाम क्या था? सिकंदर। या प्रश्न बनता है उल्टा कि सिकंदर किसका शिष्य था, तो अरस्तु। अरस्तु किसका शिष्य था? प्लेटो। प्लेटो किसका शिष्य था? सुकरात। या नीचे दिए गए विचारों को क्रम से लगाएं, इसकी एक ट्रिक है जो अपने दिमाग में आप याद रखोगे। इसकी ट्रिक का नाम है स्पा। स्पा में जाते हो कभी कभी बॉडी लोशन स्पा कराने के लिए, तो एस पी ए, ठीक है, इसकी एक ट्रिक है। यानी सुकरात, प्लेटो, अरस्तु और अलेक्जेंडर तो लास्ट में आएगा, सिकंदर महान। इस प्रकार से आप चीजों को याद कर सकते हो, ठीक है। बात समझ में आई कि नहीं आई प्यारे बच्चों? अरस्तु द अकेडमी से पढ़ा था, अरस्तु द अकेडमी से पढ़ा था। ये प्रश्न भी बन जाता है कि द अकेडमी से कौन पढ़ा? अरस्तु पढ़ा। अब इसके बाद जो डायमेंशन निकलती है द अकेडमी पे क्या लिखा हुआ था, the person does not the math not in trade allowed, क्या चीजें हुई, वो राजनीति विज्ञान की भी सारी की सारी बातें निकलती हैं। उतना आपको पढ़ने की बिल्कुल आवश्यकता नहीं है। बात समझ में आ गई प्यारे बच्चे? आपको बस इतना ही जानना है बेटा स्पा क्या होता है। ऐसे समझ ले एसपी, ठीक है, एसपीए, ऐसे करके आप चीजों को याद कर लोगे। तो अगर अब मैं आपके सामने कहूं कि मेरे प्यारे बच्चों आपको क्या क्या इंफॉर्मेशन हो गई, तो आप कह सकते हो गुरुजी हम क्या क्या जान गए। अब मेरे को एक बात बताओ, बेसिक से मैंने वर्ड लिखा था राज्य व्यवस्था, बेटा सभी बताना, सभी क्लियर हो कि नहीं? बेटा राज्य क्या होता है इसकी इंफॉर्मेशन आप सभी को है। इससे दो प्रकार के प्रश्न बनेंगे। पहला प्रश्न बनेगा राज्य के कितने तत्व होते हैं, how many element of the state, बता दोगे बेटा? गुरुजी चार होते हैं। सेकंड क्वेश्चन बनेगा निम्नलिखित में से राज्य का तत्व कौन सा नहीं है, तो आप बता दोगे गुरुजी ये राज्य का तत्व नहीं है। सेकंड क्वेश्चन बनेगा कि राज्य की परिभाषा कहां दी गई, तो आप बता दोगे मोंटेवीडियो कन्वेंशन। एक प्रश्न बनेगा कि मोंटेवीडियो कन्वेंशन कब हुई, 1933 में। समझ में आ गया। अब बात करते हैं व्यवस्था की। मैंने क्या कहा बेटा, व्यवस्था का मतलब क्या होता है? नियम, बोलो हाँ या ना। कानून, बोलो हाँ या ना बेटा। समझ में आ गया राज्य व्यवस्था क्या है। अब मेरे प्यारे बच्चों एक बहुत बड़ा मुद्दा बचता है, ये सभी यूरोप में पैदा हुए थे प्यारे दोस्त। अब एक बहुत बड़ा मुद्दा बनता है जो बहुत ही खतरनाक लेवल का मुद्दा है। सही विद्यार्थी क्लास को लाइक कर देंगे, शेयर करेंगे और अधिकतम वॉचिंग तक खींच के ले जाएंगे। आज की वॉचिंग कितनी चल रही है भाई हमारी क्लास की? 132 की वॉचिंग चल रही है। हमें उम्मीद थी कि हमारी वॉचिंग 200 प्लस चलेगी। तो आप एक बार क्लास को शेयर कर दें। अब मैं आपको गियर अप में लेके चलने वाला हूं। अब व्यवस्था, अब मेरी बात सुनना बड़े ध्यान से, दिमाग पर स्ट्राइक करना, जोर डालना। मैंने कहा बेटा राज्य की व्यवस्था, क्लास की व्यवस्था, परिवार की व्यवस्था, गर्लफ्रेंड की व्यवस्था, खाने की व्यवस्था, देश की व्यवस्था। व्यवस्था मतलब नियम और कानून। आपने बोला गुरुजी हाँ, मेरे को सर्वाइकल की प्रॉब्लम हो रही है आज, ज्यादा चक्कर आ रहे हैं मुझे हल्के हल्के, लेकिन मैं आपकी क्लास में जमा हुआ हूं। इसके पीछे एक बहुत बड़ा कारण है, तो विश्वास के साथ जुड़ा हूं। आप भी बेहतरीन तरीका से अपनी पूरी मेहनत के साथ चीजों को समझना, शायद भविष्य में कभी दोबारा मौका ना मिले आपको ये चीजें समझने का। व्यवस्था, व्यवस्था नियम और कानून अब जरूरी नहीं है कि नियम और कानून लिखे हो या न लिखे हो। तो नियम और कानून जहां कंपाइल होते हैं किसी देश की व्यवस्था के बारे में, उन्हें आप संविधान कहते हैं। जहां किसी देश की व्यवस्था के नियम और कानून एक जगह इकट्ठे होते हैं उसे व्यवस्था कहते हैं, उसे सिस्टम कहते हैं, उसे व्यवस्था कहते हैं। और जहां देश के नियम और कानून लिखे रहते हैं या जहां कंपाइल्ड होते हैं उसी को आप संविधान के नाम से जानते हैं। तो अगली जो फुलझड़ी निकलेगी वो संविधान की निकलेगी। देखो मेरी क्लास में मैं मान के चलता हूं कि मैं इंडिया के टॉप विद्यार्थियों को पढ़ा रहा हूं। पता नहीं मेरा ये घमंड है या ऐसा सोचना मेरा गलत है। मेरे को जब मैं पढ़ाता हूँ पॉलिटी तो मुझे लगता है कि मेरे सामने जो बच्चा खड़ा है वो टॉप बच्चा है, यानी इससे अच्छा कोई बच्चा ही नहीं है, ये टॉप लेवल का स्टूडेंट है। ऐसा शायद मेरा गलत सोचना है या सही सोचना है, ये आप बताना। मेरे को लगता है कि जो बच्चा मुझसे पॉलिटी पढ़ रहा है वो अपने आप में बेस्ट होगा, वो कोई बेसिक बच्चा नहीं हो सकता, उसे बहुत सी सारी चीजें आती होंगी और वो एक एडवांस लेवल का लर्नर है, क्योंकि वही समझ सकता है कि मैं क्या समझाना चाह रहा हूँ। तो यही चीज मैं आगे के लिए बढ़ाना चाहता हूँ कि जब मैं पचास साल की उम्र में हूँ तब भी मेरे लर्नर वो हों जो एक एडवांस लेवल की रिसर्च कर रहे हैं, एडवांस लेवल की किताबें लिख रहे हैं। उस लेवल के लर्नर्स मैं अपनी जिंदगी में चाहता हूँ कि मैं पैदा करूं। ऐसे दोस्त, ऐसे मित्र मेरे साथ जिंदगी में जुड़े। मैं बिल्कुल नहीं चाहता इस बात को लेकर कि भाई मेरे को कोई आ, सारे बच्चे मुझे बहुत प्रिय हैं, लेकिन थोड़े एडवांस लेवल पे जब चाहते हैं बच्चे और जब वो लोगों को पढ़ाते हैं, पढ़ते हैं इन चीज़ों को, तो एक अलग ही बात दिल से फीलिंग निकलती है मेरे। ठीक है, चलिए अब हम बात करते हैं। अब मैं एक डायमेंशन आपको आगे लेके चल रहा हूं, संविधान का क्या मसला है ये, क्योंकि संविधान के अंदर ही, जैसे मैं अगर बात करूं तो ये भारत है, अब ये भारत का संविधान है, हमारे देश के चलाने के नियम और कानून इस किताब में लिखे गए। इस किताब को आप नाम देते हो भारत का संविधान, यानी हमारे देश के अंदर जो नियम है, जो व्यवस्था है कि हमारे देश में एक प्रधानमंत्री होगा, एक राष्ट्रपति होगा, और प्रधानमंत्री राष्ट्रपति कैसे कैसे होंगे, ये सारे जो नियम हैं, इस व्यवस्था के नियम जो हैं इस किताब के अंदर लिखे गए, जिसे आप कहते हैं भारत का संविधान। बोलो हाँ या ना। अब सबसे बड़ा मुद्दा आता है, कहीं कि लिखा रहता है कि किताब में नियम लिखे हैं, ये बात कहना अपने आप में कॉन्ट्राडिक्टरी है, कहीं पर भी नियम लिखे नहीं है और कहीं पर नियम लिखे हैं। तो आज हम बात करते हैं संविधान के बारे में कि संविधान जैसी बीमारी क्या है, संविधान आप किसे कहेंगे। तो संविधान, पहली चीज तो आप समझ के चले बेटा, संविधान क्या होता है कि जिसके अंदर किसी देश के कानून का वर्णन होता है उसे आप संविधान कहते हैं। किसका वर्णन? कानून का। और कानून से क्या चलती है? व्यवस्था। तो किसी व्यवस्था को चलाने के लिए महत्वपूर्ण दस्तावेज क्या है? संविधान है। बोलो हाँ या ना। संविधान के दो प्रकार होते हैं, एक होता है लिखित संविधान, किसी देश की संविधान सभा ने, सपोज करो भारत है, अब संविधान सभा क्या होती है, जैसे भारत देश जब आजाद हुआ तो आजादी के बाद हमारे देश के लोगों ने अपने नियमों को बैठकर लिखा। सपोज करो हमारी क्लास है, अब मैंने काली टी शर्ट पहन रखी है और मैं आप सबसे कहूं कि मेरी क्लास के जितने विद्यार्थी हैं सब काली टी शर्ट पहनेंगे, तो एक नियम बना। भले मुझे बताओ एक नियम है या नहीं है। अगर मैं आप सभी लोगों से कहूं कि मेरी क्लास के सभी विद्यार्थी काली टी शर्ट पहनेंगे, ये अपने आप में एक नियम है या नहीं है?
है, लेकिन ये नियम आपकी मर्जी से बनाए या मैंने आपको बनाकर दिया है? ये नियम आपको मैंने बनाकर दिया है, आपकी मर्जी से नहीं बनाया। तो आपकी मर्जी से नहीं बना तो आपके अकॉर्डिंग का नियम नहीं हुआ, कानून नहीं हुआ। तो जब भारत देश में भारतीयों ने अपनी मर्जी से बना बैठकर सभी के लिए कानून का निर्माण किया पूरे देश की जनता के लिए, उसे हम संविधान सभा के नाम से जानते हैं। अब पूरे देश की जनता ने डिसाइड किया है, हम सबने मिलकर डिसाइड किया है कि गुरुजी हम काली टी शर्ट पहनेंगे। हम सबने डिसाइड किया है कि बेटा हम काली टी शर्ट पहनेंगे। तो ये क्या हो गया? अब हमारी संविधान सभा बनी जिसने बैठ के हमारे देश में नियमों को लिखा और कहा कि हमारे कंट्री को संचालित करने के लिए, लोगों की व्यवस्था को संचालित करने के लिए, अगर मैं मोटा सा कहूं, इस राज्य की व्यवस्था को संचालित करने के लिए ये नियम और कानून होंगे। इन नियमों और कानूनों को इस दस्तावेज के अंदर हम लिख रहे हैं, जिस दस्तावेज का नाम क्या होगा? संविधान होगा। इसे कहते हैं प्यारे बच्चों लिखित संविधान। दुनिया के बहुत सारे कंट्री में लिखित संविधान है, जैसे अमेरिका में लिखित संविधान है, भारत में लिखित संविधान है, बहुत सी मेजोरिटी ऑफ कंट्रीज में लिखित संविधान है। बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? The point is very clear. अब जहां के लोगों ने, अब सेकंड बात समझना, अब मैं आपसे कहूं कि बेटा मैं ब्लैक टी शर्ट पहन रहा हूं, आप भी ब्लैक टी शर्ट पहनो, ठीक है। अब मैंने आपसे कहा कि बेटा मैं पहन रहा हूं, आप भी ब्लैक टी शर्ट पहनो, तो आप में दो प्रकार के विद्यार्थी होंगे। एक होंगे जो कहेंगे गुरुजी हम क्यों पहने, तो हम सबने नियम बना लिए, अब आपने डिसाइड कर लिया कि गुरुजी हम ब्लैक टी शर्ट पहन लेंगे, आपकी बात हमने मान ली। एक मैं आपसे कहूं बेटा ब्लैक टी शर्ट पहन क्योंकि मैंने ब्लैक टी शर्ट पहनी है, मेरे बाप ब्लैक टी शर्ट पहनते थे, मेरे दादा ब्लैक टी शर्ट पहनते थे, तेरे पिताजी ब्लैक टी शर्ट पहनते थे, तेरी दादी पहनती थी ब्लैक टी शर्ट, तो तेरी ट्रेडिशन में है ये चीजें, तेरी प्रथाओं में है, तो बेटा तू ब्लैक टी शर्ट पहन। तब तुम ब्लैक टी शर्ट को पहनो तो इसका मतलब है कि तुमने अपनी ट्रेडिशन, अपनी व्यवस्थाएं, अपनी संस्थाएं, अपनी संस्कृति, अपने विचार से चली आ रही चीजों के आधार पर कुछ नियमों को स्वीकार किया। इसे कहते हैं अलिखित संविधान। आपके परिवार में आप, मैं आपको बताऊं कि बेटा आपने कहा गुरुजी मुझे प्यारी प्यार विवाह करना है, गुरुजी मुझे लवेरिया हो गया, मुझे प्रेम विवाह करना है, तो मैं कहूं कि बेटा लवेरिया होना आपके परिवार में ये संस्कृति नहीं है, हमारे देश में ये नहीं है, तब आप कहें हमारी प्रथाओं में नहीं है, तो ट्रेडिशन को बेस मानकर जो कानून निर्धारित होता है उसे आप कहते हैं अलिखित संविधान। यानी अलिखित संविधान में एक चीज अच्छी है, क्योंकि संविधान का मतलब ही प्यारे बच्चे क्या है, नियम है। इसमें नियम होते हैं और इसमें कानून होते हैं, क्योंकि संविधान शब्द का मतलब ही नियम और कानूनों का कंपाइलेशन है। तो पहले डेरिवेशन को सॉल्व करें, ये डेरिवेशन है।
अब अलिखित नाम की बात करूं तो अलिखित का मतलब है लिखे नहीं होते, तो ये प्रथाओं पर आधारित जो संविधान होता है उसी को आप, प्रथाओं पर आधारित जो नियम होते हैं उसी को आप अलिखित संविधान कहते हैं। दुनिया के बहुत सारे कंट्रीज में अलिखित कॉन्स्टिट्यूशन है, दुनिया के बहुत सारे कंट्रीज में अनरिटन कॉन्स्टिट्यूशन है। सही विद्यार्थी क्लास का आनंद लेंगे, और ये आनंद नहीं, ये कथा है, कथा का आनंद लीजिए और अपने जीवन को भरपूर आनंद के साथ भरिए। चलिए अब समझिए आगे का कॉन्सेप्ट क्या कहता है। तो आगे का कॉन्सेप्ट है कि जो अमेरिका, भारत, ये सब लिखित संविधान है। अलिखित संविधान जो है ये दुनिया में ब्रिटेन का संविधान अलिखित है। ब्रिटेन का संविधान कैसा संविधान है? अलिखित संविधान है। कनाडा का संविधान कैसा? अलिखित संविधान है। सऊदी अरब का संविधान कैसा? अलिखित संविधान है। न्यूजीलैंड का संविधान कैसा? अलिखित संविधान है। आंशिक रूप से अगर कनाडा की बात करें, इसराइल सॉरी, इसराइल का संविधान कैसा? अलिखित संविधान है। ये दुनिया के अलिखित संविधान है, अनरिटन कॉन्स्टिट्यूशन। इसका मतलब है संविधान तो है, नियम तो है, कानून तो है, लेकिन किसी ने बैठ के नियम और कानून नहीं बनाए, ट्रेडिशन पे आधारित है। बाप ने बनाया, दादा ने बनाया, उसके बेस पे ऊपर एक बेस बनाया, उसी को आप अलिखित संविधान के नाम से जानते हैं। यानी नियम तो है यहाँ पर, क्योंकि नियम का मतलब ही क्या है? नियम का मतलब ही संविधान है। तो क्या है, ब्रिटेन, कनाडा, सऊदी अरब, न्यूजीलैंड, इसराइल, इस हर जगह आपको संविधान देखने को मिलेगा, हर जगह आपको देखने को मिलेगा कॉन्स्टिट्यूशन। ये अलिखित कॉन्स्टिट्यूशन है। पहले एग्जाम में प्रश्न बनता था कि इन निम्नलिखित दिए गए देशों में से कहां अलिखित संविधान है। एक सिंपल बच्चे उत्तर जानते थे ब्रिटिश, ब्रिटेन। लेकिन आजकल बन रहा है कनाडा। कनाडा का संविधान अलिखित है। कैसे याद करोगे? कनाडा में बहुत ठंडी वंडी पड़ती है तो वहां ट्रेडिशन चलता है। सऊदी अरब में राजा रानी होते हैं, राजा ने कहा कि तुम मेरी बीवी बन जाओ, तो रानी ने कहा जी हजूर। न्यूजीलैंड, ये भी जंगल वंगल रहता है, यहाँ पर भी ट्रेडिशन है। इसराइल, ये भी कंट्री है। तो अभी क्या है, अब आपसे प्रश्न अलग तरीका से पूछे जाते हैं। अब आपसे प्रश्न अलग तरीका से पूछे जाते हैं कि निम्नलिखित में से कौन से देश का संविधान अलिखित है और कौन से का लिखित है। अब मैं कुछ पॉलिटी गियर अप लेके आ रहा हूं, कुछ अलग बातें हम करेंगे जो और एडवांस लेवल की होंगी। देखिए आप में से बहुत सारे विद्यार्थी, तो ये समझ में आ गया लिखित संविधान किसका, लिखित संविधान किसका। लिखित की बात करूं तो भारत है, लिखित की बात करूं तो अमेरिका है, लिखित की बात करूं तो रसिया में भी नियम लिखे, लिखित की बात करूं तो अफ्रीका का भी संविधान लिखित है, सभी लिखित संविधान है। अब मैं आपके सामने एक नई चीज समझाता हूं आपको। अब हम बात करते हैं पॉलिटी गियर अप की, और जब मैं पॉलिटी गियर अप यूज करता हूं इसका मतलब है कि हमें कुछ नई चीजें मिल रही हैं जो थोड़ी सी एडवांस लेवल की हैं। 2.0 का मतलब यही होगा, जब 3.2 आएगा तो उसमें और अल-, अलग लेवल की पॉलिटी की डायमेंशंस आप एक्सप्लोर करोगे। और यकीन मानिए कि ये तो पहला चैप्टर है, आपको संविधान सभा में मजबूत कर दूंगा सोचने के लिए, आप सोच नहीं पाओगे कि फैक्ट आए कहां से, इस लेवल पे आपको मजबूर कर दूंगा मैं, ये मेरी गारंटी है। संविधान के दो प्रकार मानते हैं आप, एक संविधान छोटा, एक संविधान बड़ा है।
सबसे छोटा संविधान की अगर मैं बात करूं तो दो आधार पे आप कह सकते हैं कि दुनिया का सबसे छोटा संविधान कौन सा है, तो दो आधार हो गए। एक आधार होगा शब्दों के आधार पे कि शब्द, और एक आधार होगा अनुच्छेदों के आधार पे। देखो भारत के संविधान की मैं बात करूं तो भारत का संविधान सबसे बड़ा संविधान है दोनों आधारों पे। इसमें शब्द भी ज्यादा है और इसमें आर्टिकल भी ज्यादा है। लेकिन छोटे की बात करूं तो सबसे छोटा जो संविधान है दुनिया का, अगर आपसे प्रश्न पूछ ले तो दुनिया में सबसे छोटा संविधान ये मोनाको का संविधान है। दुनिया में सबसे छोटा संविधान की बात करूं तो ये आपको मोनाको का संविधान दुनिया में सबसे छोटा कॉन्स्टिट्यूशन है। इसमें 3014 शब्द है। जो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ मोनाको है ये सबसे छोटा कॉन्स्टिट्यूशन है। और अगर मैं बात करूं अनुच्छेदों के आधार पर, तो अनुच्छेदों के आधार पर देखेंगे तो दुनिया में सबसे छोटा जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो अमेरिका का है। इसमें सात अनुच्छेद है। यानी मैं अमेरिका की बात करूं तो अमेरिका के अनुच्छेद में, अमेरिका के संविधान में सात अनुच्छेद है। तो शब्दों के आधार की बात करेंगे तो सबसे छोटा जो कॉन्स्टिट्यूशन है शब्दों के आधार पे वो मोनाको का संविधान है। शब्दों के आधार पे इसमें कम से कम शब्द हैं। और अनुच्छेदों के आधार पर बात करेंगे तो अमेरिका का संविधान है, इसमें सबसे कम शब्द है। यूएसए के संविधान में शब्द ज्यादा है, शब्द है सात हजार सात सौ बासठ, लेकिन इसमें अनुच्छेद कम है। तो अनुच्छेदों के आधार पर सबसे छोटा संविधान आपको मिलेगा। गुरुजी किस कंट्री का है? तो बेटा सबसे छोटा संविधान अमेरिका का है। अगर आपसे पूछ ले गुरुजी अनुच्छेदों के आधार पे, शब्दों के आधार पे, तो बेटा सबसे छोटा संविधान आपके मोनाको कंट्री का है। अमेरिका का संविधान सबसे पुराना है, सत्रह सौ नवासी में आया, वो तो हम आगे बात करेंगे करेंगे। हाँ, इकतीस जीरो चौदह वही लिखा है आपके सामने मोनाको का संविधान, ठीक है। इकाई ढाई सैकड़ा हजार दस हजार, इकाई ढाई सैकड़ा हजार, नहीं नहीं भाई, ये तो इसमें इकतीस सौ चौदह है, एक ज्यादा लगा है, इकतीस जीरो चार है, ठीक है। तो इसमें शब्द कम है। बात समझ में आ रही है? क्लियर? क्लियर ही कर रही हूं, बात समझ में आ गया, पॉइंट इज क्लियर, ठीक है। अब बात करते बड़ा, दुनिया का सबसे बड़ा संविधान भारत का संविधान है। अगर आप बात करें दोनों ही चीजों के भारत में, तो दुनिया में सबसे बड़ा जो संविधान है, सबसे बड़ा संविधान आपको देखने को मिलेगा तो भारत का संविधान दुनिया में सबसे बड़ा संविधान है। सबसे बड़ा जो कॉन्स्टिट्यूशन है दुनिया का वो आपको देखने को मिलेगा। गुरुजी भारत का संविधान सबसे बड़ा कॉन्स्टिट्यूशन है, सबसे बड़ा संविधान आपको देखने को मिलेगा, तो ये भारत का संविधान है।
इकतीस सौ चौदह, राइट, इकतीस सौ चौदह मतलब जीरो गलत लगी हुई है, बाकी सारा का सारा सही है। अब आता है सबसे नया और सबसे पुराना। सबसे पुराना संविधान कौन से कंट्री का है? यानी संविधान की हमने दो डायमेंशनों के बारे में बात करी है आपके सामने। अगर मैं दोनों डायमेंशन को आपको समझा दूं तो सारी चीजें आपकी समझ में आ जाएंगी, ठीक है। मुने को समझ में आ गया। अब देखो, संविधान के बारे में हमने बात करी है, संविधान की हमने दो डायमेंशन खोजी। एक तो सबसे बड़ा लार्जेस्ट, तो उत्तर आता है इंडिया, तीन सौ पचानवे आर्टिकल है। अगर मैं पूछूं सबसे छोटा, तो उत्तर आते हैं दो, इसमें दो आंसर है, एक तो है मोनेको, ठीक है, और एक आंसर क्या बताया मैंने आपको, अमेरिका। दोनों ही आंसर कवर है आपके। जनरली आप याद रखेंगे, आपसे पूछा जाता है सबसे छोटा संविधान किसका है, तो आप अमेरिका आंसर देते हो। इसमें सात अनुच्छेद हैं और इसमें इकतीस चौदह शब्द हैं, तो ये शब्दों के आधार पर छोटा और ये अनुच्छेदों के आधार पर छोटा। अब नई डायमेंशन आती है सबसे नया और सबसे पुराना। दुनिया का सबसे न्यूएस्ट कॉन्स्टिट्यूशन कौन से कंट्री का है? जब मैंने पहले आपको पढ़ाया था तो उसमें मैंने नेपाल पढ़ाया था, और सबसे पुराना बहुत सारे लोगों ने भी यूट्यूब पे नेपाल पढ़ा रखा है, तो अभी नेपाल नहीं है। बहुत सारे विद्यार्थियों ने, बहुत सारे मित्र हमसे मिले जिन्होंने नेपाल पढ़ा दिया, उन्होंने कहा गुरुजी आपने भी नेपाल पढ़ाया था। तो मेरे भाई अब नेपाल नहीं है, नेपाल पहले था, वर्तमान में नेपाल नहीं है। सबसे पुराना संविधान सत्रह सौ नवासी का अमेरिका का है। पुरानी चीज पुरानी रहती है, आज भी सबसे पुराना संविधान अमेरिका का ही है। सबसे नए संविधान की अगर मैं बात करूं तो सबसे नया संविधान किसका है, आपको पता है? सबसे नया संविधान किस कंट्री का है, कोई बच्चा बता सकता है? अमेरिका के संविधान में सात हजार सात सौ बासठ शब्द है मेरे प्यारे बच्चे, सात हजार सात सौ बासठ शब्द है अमेरिका के संविधान में, ठीक है। चलिए, और भारत के संविधान में आप जानते हैं ज्यादा है, नौरी नहीं। अब यहाँ पे एक अलग डायमेंशन निकल कर आती है। सबसे जो नया संविधान है वो क्यूबा का संविधान है। क्यूबा, क्यूबा का संविधान 2019 में नया बना है, क्योंकि पहले था, इसको बाद में चेंज कर दिया, तो अभी सबसे नया संविधान क्यूबा का संविधान है। अगर आपसे पूछे नौरी, तो नौरी क्या है? अगर नौरी की बात करें तो नौरी दुनिया का सबसे छोटा लोकतंत्र है जिसका खुद का संविधान है। दुनिया का सबसे छोटा लोकतंत्र जिसका खुद का संविधान है, तो वो कंट्री है नौरी। दुनिया में सबसे छोटा कॉन्स्टिट्यूशन, सबसे छोटा देश, डेमोक्रेसी जिसका खुद का संविधान है, दैट इज कॉल्ड नौरी। लेकिन सबसे जो लेटेस्ट कॉन्स्टिट्यूशन है वो क्यूबा का है। 2016 में क्यूबा का संविधान आया, फिर चेंज हुआ, फिर चेंज हुआ, पहले बन चुका, 19 में दोबारा रिप्लेस करके नया ही लिख दिया।
तो न्यू क्यूबा का हो गया 2019 में सबसे नया संविधान क्यूबा का संविधान है। नौरी दुनिया का सबसे छोटा लोकतंत्र है, सबसे छोटे लोकतंत्र का संविधान नौरी का है। अभी बात समझ में आ गई सभी की? द पॉइंट इज क्लियर, सभी के समझ में पॉइंट आ गया? इस स्लाइड में से कोई डाउट तो नहीं किसी विद्यार्थी को? कोई डाउट है किसी विद्यार्थी को इस स्लाइड में से संविधान के बारे में, कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में? Constitution topic is clear, anybody having any doubt in the regarding constitution? संविधान के बारे में कोई डाउट किसी विद्यार्थी को? This point is absolutely clear, एकदम क्लियर है। कोई डाउट किसी विद्यार्थी को? कोई डाउट, कोई डाउट किसी विद्यार्थी को? जी सर, एकदम क्लियर, एकदम क्लियर। अभय त्रिपाठी, बहुत बढ़िया जी सर, नो डाउट। बढ़े आगे, आगे बढ़े। हाँ, क्यूबा 2019 का है। क्यूबा, क्यूबा, क्यूबा मतलब क्यूबा ही लिखा है मैंने, उसको सी करके लिख लो आप, आप क्यूबा ही लिखोगे, क्यूबा, ठीक है। सबसे नया कॉन्स्टिट्यूशन है क्यूबा का, ठीक है, नो डाउट ना, शुक्रिया, नो, क्रिस्टल क्लियर, एकदम क्लियर ना। क्वेश्चन कैसे पूछेगा? क्वेश्चन पूछेगा आपसे कि दुनिया में सबसे पुराना संविधान कौन से कंट्री का है, उत्तर क्या दोगे? अमेरिका। दुनिया में सबसे नया संविधान क्यूबा, दुनिया का सबसे पुराना संविधान अमेरिका, सबसे छोटा संविधान अमेरिका, सात अनुच्छेद है। अगर आपसे स्पेशली पूछे, देखो दो प्रकार के प्रश्न बनेंगे। अगर आपसे प्रश्न इस प्रकार से एग्जाम में पूछा जाता है, एक बात याद रखना, अगर प्रश्न आपसे एग्जाम में पूछा जाता है सबसे छोटा संविधान, सबसे छोटा संविधान, तो आप एक बात मान के चलेंगे, संविधानों की जो गणना होती है वो हमेशा अनुच्छेदों के आधार पर होती है। तो इसका आंसर आप देंगे अमेरिका, बिना किसी डाउट के। ऑप्शन में अगर आपको देखने को मिल रहा है गुरुजी ऑप्शन में जो है मोनेको भी दिया है, तब भी आप आंसर मोनेको नहीं दोगे। अगर आपसे पूछता है smallest constitution of the world, तो आपका आंसर क्या होगा? आपका आंसर होगा अमेरिका। कभी भी ज्यादा जानकारी जहर ना बने, इसलिए मैं चीजें करा रहा हूं। अगर एग्जामिनर स्पेशली मेंशन करता है, मेरी तरह हरामी एग्जामिनर है, तो लिखता है कि शब्दों के आधार पर सबसे छोटा संविधान, शब्दों के आधार पर स्मॉलेस्ट कॉन्स्टिट्यूशन, शब्दों के आधार पर सबसे छोटा संविधान, smallest constitution on the basis of the word, तब आपका आंसर क्या होगा? शब्दों के आधार पर सबसे छोटा संविधान अगर आपसे पूछता है, तब आंसर आप यहां पर बदल दोगे और तब आप अपना आंसर दे दोगे जो मैंने आपको बता दिया, ठीक है। ऐसे नहीं मानोगे आप कोई भी आंसर आपको दोनों जगह देता है, दोनों उत्तर आप दे दोगे। अगर आपसे पूछता है smallest constitution on the basis of the world, कि तब आप यहां उत्तर बताओगे गुरुजी मोनेको होगा। ठीक है, ऐसे नहीं बताओगे बिना पूछे, आप आंसर क्या दोगे always US constitution is smallest constitution of the world. ठीक है, तो now the point is very clear. अभी बात समझ में आ रही है? कितने विद्यार्थी हमारे साथ लाइव है? बहुत बढ़िया, 150 विद्यार्थी हमारे साथ लाइव है। हम ऐसी डायमेंशन तोड़ते रहेंगे आपकी क्लास में, नई नई चीजें आपको मैं सिखाऊंगा, बिल्कुल टेंशन मत लीजिए, बेहतरीन मजा आपको क्लास में देखने को मिलेगा। सभी क्लास को लाइक करके जाएं। मोनेको में तीन सौ अड़तीस सौ चौदह वर्ड आपने बताया था, ठीक है, हाँ भाई ठीक है। तो मोनेको सबसे छोटा कॉन्स्टिट्यूशन है। क्या सब रोज पढ़ाएंगे सर? जी बिल्कुल, रोज रोज, ठीक है। मोनेको सबसे छोटा हो गया शब्दों के आधार पे। अब हम बात करते हैं संविधान आपके सामने क्लियर है, यानी अगर मैं अभी आज की क्लास की बात करूं, आज की क्लास को मैं आपके सामने <clears throat> आज आपने क्या क्या सीखा, तो मैं आपसे कहूं कि आपने आज पॉइंट नोटिस किया, राज्य व्यवस्था आज हमने पढ़ी, आज हमने शुरू करी पॉलिटी। तो पॉलिटी का मतलब आपने समझा राज्य व्यवस्था, राज्य व्यवस्था, और आपको मैंने सिखाया कि राज्य क्या है, तो आपने कहा राज्य के चार तत्व होते हैं, व्यवस्था संविधान में लिखी होती है। तो राज्य के चार तत्व आपने समझ लिए, चार तत्व आप क्लियर कर गए, एकदम क्लियर हो गया गोली की तरह। चार तत्व कहां से आए, कब निकले, सब आपको पता है। संविधान के बारे में सारी चीजें आप जानते हो, लिखित अलिखित सब कुछ आपका क्लियर है। अब आप पॉलिटी पढ़ने के लिए तैयार हुए हो गुरुजी, अब हमें पढ़नी है पॉलिटी। तो now you are ready to reach teach, you are ready to read polity. अब आपको समझना है गुरुजी पॉलिटी क्या है, भारत के संविधान में कितने शब्द हैं। बेटा भारत के संविधान में लगभग डेढ़ लाख शब्द हैं, ठीक है। ये भी आगे हम पढ़ेंगे भी इस चीज के बारे में, आगे भी इसको हम अध्ययन करेंगे, ठीक है। एक सौ छप्पन है सर, बहुत बढ़िया। चलिए आगे हम पढ़े, एक सौ छप्पन बच्चे हमें देख रहे हैं, बहुत बढ़िया। सुनिए मेरी बात ध्यान से। अब हमें समझना है भारत के बारे में कि भारत का संविधान कैसे बना, भारत का संविधान कैसे आया, जुडिशरी भी कवर करेंगे, सब कवर होगा। अभी आप बेसिक समझ में आ गए। विवेक कटियार एक क्वेश्चन, एक क्वेश्चन लास्ट में पूछना, मैं आपके लिए समय दूंगा। अब हमारा संविधान कैसे बना, हम भारत लोग कैसे आए, हमारे देश में राज्य व्यवस्था नाम की बीमारी आई कहां से। हमारे देश में तो राजा हुआ करता था जहांगीर, जो कहता था आओ मेरी अफसर आओ मेरे साथ आ जाओ। हमारे देश में तो राजा हुआ करते थे बाबर, जो कहते लाओ मेरे तोप का गोला धड़ाम। You know I mean to say कि हमारे कंट्री में तो किंगशिप थी, और किंगशिप जैसे देश में, ये राजतंत्र जैसे देश में ये लोकतंत्र की व्यवस्था आई कहां से? हमारे देश में ये राज्य व्यवस्था का कॉन्सेप्ट आया कहां से? हमारे कंट्री में राज्य व्यवस्था कहां से बनी?
भाई एक लाख छियालीस हजार तीन सौ पचासी, लगभग डेढ़ लाख इसे कहते हैं मेरे प्यारे बच्चे। तो ये हमारे कंट्री में, हमारा कंट्री में कहां से आ गया पॉलिटी? हम लोग क्यों पॉलिटी के गुलाम हुए? हमारे कंट्री में तो कोई नियम ही नहीं थे, जिसकी लाठी उसकी भैंस थी। आज भी हमारे कंट्री में लोगों को आदत है कि हम चाहते हैं कि हम मोटरसाइकिल ले आए तो हम ऐसे मोटरसाइकिल चलाएं कि कोई हमें रोके ना। अगर किसी ने हमें रोका तो हम अपनी इज्जत में गुस्ताखी मानते हैं। हम जो चाहते हैं हम वो करें, अगर किसी ने हमें थोड़ी भी रोकने की कोशिश करी तो हमारी इज्जत में गुस्ताखी कर दी, हमसे कह दिया हेलमेट लगाओ तो हम कहते हैं पुलिस वाले ले पकड़ पांच सौ रुपए। तो we we are not much literate, या I can not say this word, we are not much habitual to utilize the rules and regulations and follow it actually. हम इतने ज्यादा नियमों को मानने वाले देश में से नहीं है। तो हमारे कंट्री में नियम नाम की व्यवस्था आई कहां से? तो इसके पीछे बहुत बड़ा कारण है, और बहुत बड़ा कारण क्या है तो मैं आपको एक कहानी समझाऊंगा। अब आप भारत की राज्य व्यवस्था को फोकस करना कि इंडिया, अभी तक आपने राज्य व्यवस्था पढ़ी, अब इसके सामने एक शब्द लगता है भारत। तो क्योंकि आपको पढ़नी है भारत की राज्य व्यवस्था, मेरी क्लास में टॉपिक डला है indian polity, तो आपको क्या पढ़नी है? Indian polity, भारत की राज्य व्यवस्था पढ़नी है तो आपको इंडिया की पॉलिटी पढ़नी है। पॉलिटी तो अमेरिका की भी है, पॉलिटी तो ब्रिटेन की भी है, पॉलिटी तो फ्रांस की भी है, पॉलिटी तो यूएस की भी है, पॉलिटी तो पाकिस्तान जैसे झंडू देश की भी है, पॉलिटी तो हर जगह है। तो आपको indian polity पढ़नी है तो now I will clear your doubt कि आप भारत की व्यवस्था पे कहां से आ रहे हो, कि भारत की व्यवस्था आपने कैसे पढ़ी। मेरे प्यारे बच्चे, मेरे शेर, इधर देख, समझना मेरी बात। अब हमें भारत की व्यवस्था पे चलना है तो बेटा भारत की व्यवस्था पे एक बार एंट्री कराते हैं। ये हमारा भारत देश है, प्यारा सुंदर सुशील सुज्जल सपनों से प्यारा देश हमारा भारत देश सबसे न्यारा। ये हमारा भारत देश है। इस भारत देश को अंग्रेजों ने देखा कि अरे एक बहुत प्यारा सा देश है जिसे भारत कहते हैं, उस समय का भारत है। ये आपके सामने जो मैप लगा हुआ है ये सन सोलह सौ का भारत है, जो आप यहाँ पर मैप देख रहे हो ये पूरा पुराना लेवल का भारत है। ये तिब्बत आप यहाँ तक देख रहे हो तो ये पूरा ये पूरा भारत का हिस्सा था जो आप देख रहे हो। ये ये पूरा हिस्सा, ये पूरा जो मैंने यहाँ पर गोल लाइन मारी है, सुन रहे हो चाइना वालों, देख लो करण चौधरी बता रहे हैं भारत कहां से कहां तक था। ये पूरा ये पूरा हमारा देश था जिसको हम भारत कहते थे। ये पूरा ही कंट्री ही गुरु भारत था। ये उस समय का भारत, उस समय का हमारा इंडिया है। इस देश में लोगों की नजर गई। पॉलिटी को बेटा कहानी बनाओ, आपसे एक रिक्वेस्ट है, पॉलिटी को कहानी बनाओ, सब्जेक्ट बहुत इंटरेस्टिंग है। तो लोगों की जब नजर गई, लोगों ने कहा कि एक भारत नाम का देश है, तो भैया लोगों ने कहा कि हमें भी भारत से कुछ लूटना है। है लोगों ने कहा लूटोगे क्यों भाई, भारत तो बड़ा प्यारा देश है। बेटा ये कैमरा थोड़ा हिल गया है, है कि भारत तो बड़ा प्यारा देश है।
तो अंग्रेजों ने कहा कि नहीं, भारत में तो बहुत कुछ है। तो अंग्रेजों ने क्या किया कि अंग्रेजों ने भारत आने की शुरुआत करी और यूरोपीय जो कंपनियां थी इन्होंने क्या किया, इन्होंने भारत का रुख फरमाया। तो आपने देखा होगा कि यूरोप में पहले ज्यादा जल्दी जहाज वहाज आ गए थे पानी के, तो यूरोपीय समुद्र के किनारे पूरी दुनिया को खोजने के लिए निकले। उल्लू के पट्टे तो होते हैं यूरोपीय, तो दुनिया को खोजने के लिए निकले तो इन्होंने कोलंबस निकला और उसने जाके अमेरिका अमेरिका खोज ली। फिर वास्को डिगामा निकला और वास्को डिगामा उल्लू का पट्टा, ये वास्को डिगामा ऐसे करके ऐसे करके गुरु भारत पहुंच गया। यहाँ अफ्रीका से निकलता हुआ केप ऑफ गुड होप होके ये पूरा भारत पहुंच गया। जब वास्को डिगामा भारत पहुंच गया तो जैसे ही वास्को डिगामा मेरे प्यारे विद्यार्थियों भारत आया, Vasco da Gama Vasco da Gama ने भारत में देखा कि यहाँ तो इलायचियों का भंडार है, यहाँ तो मिसालों का भंडार है, यहाँ तो काली मिर्च का भंडार है, ये देश तो मसालों का भंडार है। अंग्रेज कहते थे कि हमारा तो मीट खराब हो जाता है, हम तो मिसाले की पुड़िया खरीद के लाते हैं, चुन्नी छाप मसाला, पांच रुपए की पुड़िया वाला। इन्होंने देखा कि यहाँ तो इतने मसाले हैं, यहाँ तो इलायची इलायची है और यहाँ तो सोने की चिड़िया है, आहा बड़ा मजा आया। और भारत में वैसे भी चिड़ियां बहुत हैं सोने की। तो अब इस बात को देखकर अंग्रेजों को लालच आया। अंग्रेजों ने कहा कि भाई भारत में तो बहुत अच्छा व्यापार हो सकता है। तो वास्को डिगामा, ये सुना जाता है कि वास्को डिगामा जब भारत से वापस गया तो यहां से काली मिर्च भरकर ले गया। आपने इतिहास में पढ़ा होगा, मैं पॉलिटी से इतिहास को कनेक्ट कर रहा हूं क्योंकि पॉलिटी इतिहास आपस में चुम्मा चाटी करते रहते हैं। और शुरू के कुछ दिनों में हमें इतिहास के साथ पॉलिटी को लपेटना पड़ेगा, फिर जाके छुड़ाना पड़ेगा, तब पॉलिटी का आपको मजा आएगा। अब क्या हुआ कि जब आया तो भाई साहब वास्को डिगामा ने देखा कि यहां तो गुरु बड़ा मसाला है और यहां से भर के ले गया एकदम मसालों का जहाज। और ये कहा जाता है, इसे इतिहास वाले पढ़ाते हैं कि साठ गुना ज्यादा मुनाफा वास्को डिगामा को प्राप्त हुआ। वास्को डिगामा इतना खुश हुआ, ऐसा इतिहास की किताबों में लिखा है कि जब वो जा रहा था तो जिमोरिन को एक अरबी जहाज को पकड़ा और उसको थप्पड़ मारे, टक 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 टक। अरबी जहाज पे तुम समझते होंगे अरबी माल होगा, और अरबी माल दो प्रकार से बड़ा फेमस होता है, एक तो अरब के घोड़े और दूसरे अरब की घोड़ी। ठीक है, तो अरबी माल पकड़ा तो अरबी जहाज को वो जिमोरिन को गिफ्ट कर गया कि ले जिमोरिन तू मेरा दोस्त, मैं दोबारा फिर से आऊंगा। और वास्को डिगामा चला गया। कहां चला गया? तो वास्को डिगामा कभी कभी उसके जहाज का नाम पूछ लेता है। इतिहास वाले मास्टर की खोपड़ी में, खोपड़ी, इतिहास वाले गुरुजी को प्रणाम करना, उनके पैर छूना, ये खोपड़ी वाला नया छेद कहां से आ गया पता नहीं। उनसे पूछना गुरुजी चरण स्पर्श, उस जहाज का नाम क्या था? Karan sir ने बता दिया क्लास में, अब जहाज का नाम बताओ जिससे वास्को डिगामा जिमोरिन को गिफ्ट करके गया था। गुरुजी यूजीसी नेट में प्रश्न पूछा गया इतिहास में कि उस जहाज का नाम क्या था।
अब इतिहास वाले गुरुजी के लिए सवाल लिख लो तुम, आज रात को परेशान कर देना उन्हें फोन कर करके, गाली देंगे मुझे, हरामखोर कहां से पढ़ा देता है पता नहीं। अब क्या हुआ कि जब वो वापस गया तो भाई साहब उसने जम के वहां पर मसाले वसाले बेचे। जब मसाले वसाले बेचे तो उसको लगा कि इंडिया में तो बड़ी बल्ले बल्ले है, तो सारी यूरोपीय कंपनी, क्योंकि पुर्तगाली था, पॉश चीज था, सबने कहा कि अरे भैया वो आया है वहां से और इतने गुना मुनाफा कमाया है। सपोज करके देखो आप बिहार से हो, आप राजस्थान से हो, आप यूपी से हो, और आप यूपी से हो, आप मुंबई चले जाओ और मुंबई में जाके आपने देखा कि आप गांव से गए और गांव से जाके थोड़ा सा आप जो है चटनी वटनी भर ले गए, थोड़ा आटा वाटा ले गए और मुंबई वालों के पास जाके आपने शाहरुख खान के बंगले के पास एकदम बस गरम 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 आपने जलेबी बेच दी मान लो, और जलेबी इतनी महंगी बिकी, आपने कहा अरे उसका लड़का जलेबी बेचता है, तो मम्मी पापा कहते तुम कुछ नहीं कर रहे हो, तुम भी जलेबी बेचो। तो सबने यही सोचा, पुर्तगाली ने, डच ने, फ्रांसीसी ने, अंग्रेजों ने कि हम भी जलेबी बेचेंगे। सबने कहा इंडिया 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 इंडिया, तो सबकी नजर भारत पे पड़ी और भारत को मसालों का द्वीप कहा जाने लगा। बेसिकली मैं आपको बताऊं कि इंडिया में नीचे आप देखोगे तो कार्डमम हिल्स है, अन्नामलाई हिल्स है, यहाँ पर इलायची की पहाड़ियां भी हैं, और इधर जो एरिया था हमारा इंडोनेशिया, जो सुमात्रा वगैरह वगैरह, यहाँ पर बड़े अच्छे मसाले हुआ करते थे। साठ गुना मुनाफा देख के सभी भारत भारत भागे, सभी भारत भागे। तो इनकी वजह से आज हमें पॉलिटी पढ़नी पड़ रही है। अभी भारत भागे तो जैसे भारत आए तो इन्होंने देखा कि जैसे भारत में इन्होंने एंट्री करी और भाई साहब ये लाइन लगा के भारत आए। भारत में यूरोपीय कंपनियों का आगमन आप पढ़ोगे तो सबसे पहले पुर्तगाली आए चौदह सौ अठारह में, इस कंपनी का नाम था इस्तादो द इंडिया। इसके बाद आप देखेंगे तो ब्रिटेन आए सोलह सौ दो में ईस्ट इंडिया कंपनी। फिर आप देखोगे ऑफिशियल रूप से डच आए नीदरलैंड, ये ब्रिटेन जो नीचे जाएगा डच ऊपर आएगा, इसमें थोड़ी सी मिस्टेक है क्योंकि आप इसको नाम देते हो पीडी, इसे मैं क्लास में आपको याद कराता हूं, इतिहास में भी पढ़ोगे तो पी और डी, डच यहां आएगा, ये पीडी के नाम से आप इसे पढ़ते हो। फिर आप पढ़ोगे डेनिस, और फिर आप ये ऐसे प्रकार से आपका पूरा का पूरा एक ग्रुप आपको देखने को मिलता है। इसे कई प्रकार के प्रश्न आपके एग्जाम में बनते हैं कि पुर्तगाली आए चौदह सौ अठानवे में इस्तादो द इंडिया कंपनी, ब्रिटेन तो आए सोलह सौ दो में, डच डच आए सन सोलह सौ में East India, Dutch East India Company, फिर आए ब्रिटेन सोलह सौ दो में ईस्ट इंडिया कंपनी, फिर आए डेनिश सोलह सौ सोलह में डेनिश इंडिया कंपनी, फिर आए फ्रांसीसी सोलह सौ चौसठ में French the East India Company. आप इनके सबके नाम या स्क्रीनशॉट ले लें।
अब जैसे ही इंडिया आए तो इन्होंने भैया सबने कहा हमें तो भारत जाना है, भारत जाना है। तो पहले मैंने बताया आपको, पहले ये आए पुर्तगाली, पुर्तगाली को देख के डच आ गए। और जो आदमी है नाम बताया वास्को दा गामा, दो बार भारत आया था। अब डच को देख के अंग्रेजों ने कहा, अंग्रेज गए अपनी रानी के पास, रानी थी इनकी मम्मी, मम्मी से कहा मम्मी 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 हमें भी व्यापार करना है। मम्मी बोली किसके साथ करना है? तो ग्रुप था अंग्रेजों का, एक ग्रुप था जिसे बोलते थे मर्चेंट ऑफ एडवेंचर। अगर आपने इतिहास पढ़ा होगा तो आपने मर्चेंट ऑफ एडवेंचर के बारे में पढ़ा होगा। कुछ लोगों का ग्रुप था और ग्रुप रानी के पास गया। उसमें रानी कौन हुआ करती थी, कोई कमेंट करके बताएगा। क्वीन एलिजाबेथ प्रथम। उसके पास जब गए तो रानी से कहा हे रानी हमें भारत के साथ व्यापार करना है। जब तीन बार आया था, सॉरी मैं हिस्ट्री के बारे में कमेंट नहीं करूंगा, हो सकता है तीन बार आया हो, अभी मेरे को ज्यादा, मेरे के लिए एक ही बार इंपॉर्टेंट है वो। तो रानी से कहा, रानी ने कहा कि व्यापार करना है तो कोई कंपनी वंपनी तो बना लो। तो मर्चेंट ऑफ एडवेंचर नाम के व्यापारियों के समूह ने भारत के साथ व्यापार करने के लिए ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना की उन 1599 में। और इसी ईस्ट इंडिया कंपनी को भारत का व्यापार करने का 1560 का चार्टर क्वीन एलिजाबेथ ने प्रदान किया। बाद में जेम्स प्रथम ने उसको अनिश्चित काल के लिए कर दिया, ऐसा आपने इतिहास में पढ़ा होगा। और वही वही ईस्ट इंडिया कंपनी जब भारत में आई तो उन्होंने देखा कि भारत में उस समय जब ईस्ट इंडिया कंपनी आई तो जहांगीर लंबा लंबा पैक लगा रहे थे, जहांगीर कर रहे थे कौन हो तुम। अब जहांगीर से कहा कि हे राजन मैं हूं। जहांगीर बोला तुम कौन हो? तो राज उसने कहा कि मैं अंग्रेज हूं। जहांगीर ने कहा गोली मार दो इसको। अंग्रेज भाग गया। अंग्रेज फिर दोबारा आए 31 दिसंबर सन 1600 को। जो आप लोग पढ़ते हो ईस्ट इंडिया कंपनी के बारे में दो प्रकार के फैक्ट है। एक तो फैक्ट है कि ईस्ट इंडिया कंपनी जो थी जनरली इसकी स्थापना जब हुई तो भारत का राजा अकबर था। इतिहास में आप लोगों ने पढ़ा होगा, देखो पॉलिटी के साथ चुम्मा चाटी इतिहास की चलती है। तो उस समय भारत का राजा अकबर था। जब ईस्ट इंडिया कंपनी भारत में आई, जब आए कैप्टन हॉकिंस वगैरह, उसमें भारत का राजा जहांगीर था। दोनों में डिफरेंस है। तो जब भारत का राजा जहांगीर हुआ करता था, जब ईस्ट इंडिया कंपनी भारत में आई, स्थापना हुई, इसमें भारत का राजा अकबर था। ये प्रश्न कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि जब ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हुई तो भारत का राजा कौन था, उसमें अकबर हुआ करता था।
तो जब ये आए तो उन्होंने देखा कि अंग्रेजों ने देखा कि यहाँ तो कुछ और ही चल रहा है। अगली बार अंग्रेज आए तो लेकर आए जहांगीर के लिए बड़ी बड़ी बोतलें और जहांगीर से कहा महाराज पैक आप मत बनाओ, पैक भी हम बनवाएंगे। महाराज बोले अरे वाह बड़े अच्छे आदमी हो। जहांगीर ने कहा महाराज नहीं, पैक आप नहीं बनाओगे, पैक हमारी अप्सराएं बनाएंगी। जहांगीर बोला ओहो ओहो ओहो। जहांगीर एकदम क्या ये बात, ये बात, अप्सराएं अरब से लेकर आए थे, अरबी घोड़े लेकर आए थे। जहांगीर से कहा राजा आप इन घोड़ों पे चलो, इन अप्सराओं के साथ चलो। राजा बोला आह। राजा ने कहा ओ, राजा ने बोला, राजा भूल गया कि जनता भी कोई चीज है। राजा ने कहा चलो मस्ती करो। अंग्रेजों ने उस राजा को अपने कब्जे में लेकर, फिर आपने देखा होगा कि बाद में अगर मैं सीरियसली पढ़ाऊं आपको तो बाबर इमाम अकबर जहांगीर के बाद बाद में जो भी राजा हुए, शाहजहां औरंगजेब के बाद तो फिर तो मामला ही खराब हो गया। बहादुर शाह, जहांदार शाह, फर्रुखसियर, मोहम्मद शाह, रंगीला और लेटर मुगलास पूरे टूटते चले गए। पूरी मुगल बादशाह खत्म करके अंग्रेज सबको निगल गए, निकल गए। और अंग्रेजों ने भारत की सारी जो सत्ता थी, पावर थी भारत के अंदर, उस सबको हरा दिया। आपने तो युद्ध पढ़े होंगे, सत्रह सौ सत्तावन का प्लासी का वार और सत्रह सौ चौसठ का बक्सर का वार। सोलह सौ आठ में आया था शायद जहांगीर के दरबार में। कैप्टन हॉकिंस सोलह सौ आठ में जहांगीर के दरबार में स्थापना करने आया था अब फैक्ट्रियों की सन सोलह सौ आठ में। कैप्टन हॉकिंस, इतिहास का मैटर है, सोलह सौ आठ सही है बेटा, ठीक है। कहा जाता है कि हेक्टर नामक प्रथम अंग्रेजी जहाज से कैप्टन हॉकिंस पहुंचा था, उसके जहाज का नाम था हेक्टर। सोलह सौ आठ में वो सूरत बंदरगाह पे पहुंचा था। ओहो, तो अब इसके बाद क्या हुआ कि अंग्रेजों ने पूरे भारत की सत्ता को हरा दिया और भारत में जिसकी लाठी जिसकी भैंस थी, आप ऐसे समझो आप किसी कोचिंग में पढ़ने गए और आपने देखा कि कोचिंग में ना क्लासरूम में है, ना व्यवस्था है, ना क्लास चल रही है, ना टीचर है, ना बेड है, ना सॉरी बेड नहीं मतलब ना कुर्सी है, ना कुछ है। तो आपने कहा कि ये कैसी कोचिंग है? आपने बोला कि भैया एक काम करो, इस कोचिंग को हमारे अनुसार चलाओ। तो जहां व्यवस्थाएं नहीं होती वहां आप अपने अनुसार व्यवस्थाएं बनाते हो। और अंग्रेजों ने हमारे लिए हमारे लिए व्यवस्थाएं बनाई, नियम बनाए, पर वो नियम कैसे बनाए? जैसे मैंने आपसे कहा कि सभी बच्चे काली टी शर्ट पहनेंगे, कोई कोचिंग में आया और कोचिंग में व्यवस्था नहीं है, उसने कहा what this nonsense is going on Indian, you what was doing, what is going on Indians. उसने कहा कल से सभी के सभी all people all boys will wear red colour की शर्ट और व्हाइट कलर का पैंट पहनोगे। तो नियम हो गया, कानून हो गया। लड़कियों से कहा कि सभी लड़कियां कल से जो है वो आ, क्या पहन के आएंगी, जो भी पहन के आएंगी, स्कर्ट वगैरह पहन के आएंगी।
तो लड़कियों को छोड़, लड़कों की बात करते हैं। तो ये क्या हुआ, ये व्यवस्था समझ में आई, ये कानून बना दिया, लेकिन ये कानून आपकी मर्जी से नहीं था। जॉन मेंडल पहला अंग्रेज था, अनुराग कुंतल। देखो तुम इतिहास की, यार इतिहास से सिर्फ मैंने चुम्मा लिया इतिहास का पॉलिटी में, और तुम इसके साथ सब कुछ प्रेम प्रसंग बना रहे हो। इतिहास का प्रेम प्रसंग नहीं, सिर्फ चुम्मा है ओनली, ज्यादा घुसो मत उसके अंदर, इतना ही काफी था। अभी पॉलिटी में आओ तो अब क्या हुआ, अब देखो भैया क्या कहानी चली कि उसने नियम बना दिए। अंग्रेजों ने बोला कि देखो ये नियम बन गए, तुम ये करोगे ये करोगे, लेकिन वो जो नियम बनाए ऐसे बुराई नहीं है, नियम तो संविधान ही होता है। वो नियम हमसे बिना पूछे बनाए गए, हमारी मर्जी के खिलाफ बनाए गए। हमसे कहा गया, या मैं आपसे कहूं कि लाल शर्ट पहनोगे, तो उन्होंने हमारे लिए राज, राज मतलब व्यवस्था, शासन, कंट्रोल, नियम, कानून बनाए, लेकिन वो नियम और जो कानून बनाए वो हमारे अनुसार नहीं थे। इंडियंस ने कहा कि हम कौन हो गए, गुलाम हो गए। आप मेरी एक बात सोचो, आपके लिए नियम बनाए जाए पर वो नियम जो है वो आपकी मर्जी के खिलाफ हो, आपके अनुसार ना हो, तो आप क्या कहेंगे, अरे गुरुजी मैं तो गुलाम हो गया, मैं तो लुट गया। तो जो व्यवस्था बनाई वो आपके अनुसार नहीं थी। भारतीयों ने कहा कि जो हमारे नियम बनाए वो नियम हमारे अनुसार नहीं है, तो भारतीयों ने कहा, तो लोगों ने कहा कि भारतीयों आपको कैसे नियम चाहिए, तो इन्होंने बोला कि भैया हमें तो ऐसे नियम चाहिए, हमें तो ऐसी व्यवस्था चाहिए, हमें तो ऐसा राज चाहिए जो हमारे अनुसार रहे। इंडियंस ने क्या कहा कि हमें तो ऐसी राज चाहिए जो हमारे अनुसार रहे। तो लोगों ने क्या, इसका मतलब कि हमें स्वराज चाहिए, स्वराज। अब स्वराज क्या होता है? राज का मतलब होता है नियम, लॉज, कानून, रूल्स, प्रशासन। अंग्रेजों ने भारत में बनाया, लेकिन ये प्रशासन हमारे अनुसार नहीं था, हमने अपने अनुसार इसकी डिमांड करी और दैट इज कॉल्ड स्वराज। और इसी स्वराज को पाने के लिए अंग्रेजों ने 1773 से लेकर नियमों की स्थापना करी और आप देखोगे 1946 तक भारत में नियम ही नियम आए, लेकिन हमने इस स्वराज को पाने के लिए आंदोलन किया और हमने रोहित इंडियन आर्मी में कपड़े उतार दूं, पहले जैसा क्लास क्यों नहीं हो रहा? पहले जैसे का मतलब क्या होता है? उससे ज्यादा कंटेंट आपको मिला, हाथ से लिखने वाली बात वो भी लास्ट में लिखाऊंगा, रिकैप दूंगा, टेंशन ना ले, अगली बार से आपके काम आएगा। ठीक है, समझ में आ गया पॉइंट। तो ये क्या हुआ, हमने स्वराज की मांग करी। अब हमने स्वराज कैसे मिला, ये इतिहास का पॉइंट है। हमें समझना है कि भारत में अंग्रेजों ने संविधान बनाया कैसे, नियम बनाए कैसे। तो यहां से दो तत्व निकलते हैं मेरे प्यारे बच्चों, यहां से दो तत्व निकलते हैं मेरे प्यारे शेरों। पहला तत्व निकलता है कि गुरुजी संविधान का यहां से तत्व निकलता है। अब संविधान का तत्व निकलता है तो एक फॉर्मेट होगा जो हम आपसे पढ़ेंगे कल से, एक फॉर्मेट होगा संवैधानिक विकास।
और एक फॉर्मेट होगा मेरे प्यारे बच्चों से कहते हैं आप कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट, और एक फॉर्मेट होगा कि आप चाहो तो डायरेक्टली हम बात कर सकते हैं कि स्वराज कैसे मिला और स्वराज की मांग किसने करी, संविधान सभा। अब आप चूज करो, क्योंकि ये बैच में फ्री पढ़ा रहा हूं आपके अनुसार कि हम पहले इस वाली सेगमेंट को लेकर चलें, संविधान का निर्माण करा दें, इसको बाद में पढ़ें, या आप चाहते हो कि पहले हम संविधान का विकास जो अंग्रेजों ने किया इस पूरे के पूरे विकास को पढ़ें। बेटा पोल क्रिएट करो, ये ऑप्शन नंबर ए है, ये ऑप्शन नंबर बी है, आप चूज करें। यहाँ 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट से पढ़ोगे और यहाँ संविधान सभा की मांग से सारी चीजें स्टार्ट होंगी। ये थोड़ा इंटरेस्टिंग है और इसमें थोड़ा अंग्रेजों की करतूतों को पढ़ के थोड़ा सा आपको यहाँ पर थोड़ा बोरिंग लगेगा, लेकिन ये थोड़ा सा आप बताइए। मैं दोनों तरीका से पॉलिटी पढ़ाता हूं, इधर भी कनेक्ट करता हूं, इधर भी कनेक्ट करता हूं। भाई पोल दे दे, option A option B, option A option B, बस। अरे बच्चे ऑप्शन दे रहे हैं, चलो छोड़ो तुम, ऑप्शन ए ऑप्शन बी, संविधान विकास को लेकर चले। Okay, option A chooses, option A chooses. तो आज की क्लास का अगर मैं रिकैप आपको दूं कि आज हमने क्या पढ़ा, तो रिकैप बहुत स्मॉल तरीका से देखेंगे। आज का रिकैप क्या रहा, आज की क्लास में हमने पढ़ा पॉलिटी। ये मैंने आपको बेसिक बताया कि what is the polity, polity क्या है। पॉलिटी में हमने बात करी गुरुजी राज्य क्या है, और बेटा मैंने आपको बताया कि व्यवस्था क्या है। हमने दो सेगमेंट के बारे में बात करी, एक तो राज्य क्या है और दूसरी व्यवस्था क्या है। अब राज्य के लिए मैंने आपको समझाया कि राज्य के चार पॉइंट होते हैं, ये चारों के चारों पॉइंट आपको पता है, एक बार सभी जोर से रिवीजन करते चलेंगे। चार पॉइंट राज्य के कौन से होते हैं? नंबर वन का नाम क्या था? नंबर वन का नाम, नंबर टू, नंबर थ्री, जोर से लिखो सभी के सभी, जोर से बोलो भाई, तुम बोलो जोर से। नंबर वन का नाम क्या था? हेलो, नंबर वन का नाम क्या था? जनसंख्या। क्या नाम था? जोर से बोलो, क्या नाम था?
जनसंख्या।
नंबर टू का नाम क्या था?
भाग।
भूभाग। नंबर टू का नाम क्या था?
भाग।
नंबर तीन का नाम क्या था?
संप्रभुता।
नंबर तीन का नाम क्या था?
संप्रभुता।
और नंबर चार का नाम क्या था?
सरकार।
मैंने कहा कि इसमें मोंटेवीडियो कन्वेंशन कब हुई? उन्नीस सौ तिरानवे, नाइनटीन नाइनटी थ्री। व्यवस्था के लिए मैंने क्या बताया आपको? संविधान। संविधान में मैंने कितने डायमेंशन आपको बताई? संविधान कैसा होता है? पुराना। बोलो हाँ या ना, बोलो गुरुजी हाँ या ना। सत्रह सौ नवासी सबसे पुराना संविधान किसका? यूएसए। सबसे नया संविधान किसका मेरे प्यारे बच्चों? बोलो गुरुजी क्यूबा। कब बना? अब संविधान कोई चीनी की बोरी तो है नहीं। कब बना? गुरुजी 2019 में बना।
2019 में बना। नया और पुराना हो गया। सबसे बड़ा और छोटा। अब बड़ा और छोटे के बारे में ऐसा तो नहीं है आप कि संविधान किलो के हिसाब से हो, कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से, अनुच्छेदों के हिसाब से सबसे बड़ा किसका? गुरुजी भारत का। सबसे छोटा किसका? गुरुजी अमेरिका का। शब्दों के आधार पे एक नई चीज मैंने आपको बताई, किसका शब्दों के आधार पे? गुरुजी नाम बता दो बेटा सभी के सभी। गुरुजी मोनेको का, मोनेको का, ठीक है। मैंने बताया सबसे छोटा, दुनिया का सबसे छोटा लोकतंत्र कौन सा है प्यारे बच्चों? नौरी। कौन सा है मेरे प्यारे बच्चे? नौरी। Point is clear, point is clear. इस पॉलिटी को पढ़ने के लिए कितने विचारक हुए? चार। पहले का नाम मैंने क्या बताया आपको बेटा? सुकरात। गुरुजी क्या नाम था? सोक्रेटिस। दूसरे का नाम क्या बताया मैंने बेटा आपको? प्लेटो। और तीसरे का नाम क्या बताया बेटा मैंने आपको? अरस्तु। क्या नाम बताया? अरस्तु, प्लेटो और सुकरात। और चौथे का नाम क्या बताया मैंने आपको? सिकंदर। कल से हम पीपीटी यूज नहीं करेंगे, कल से मैं आपको हाथ से लिख के पढ़ाऊंगा। क्या ये राइटिंग आपकी समझ में आ रहा है? जैसे मैं लिख के आपको पढ़ा रहा हूं, एकदम समझ में आ रहा है? पॉइंट इज क्लियर, सही चलेगा ये राइटिंग? तो ये आज की पॉलिटी क्लास का रिकैप था। बाकी हमने कहानी पढ़ी, आज थोड़े इमेजेस वगैरह हम यूज कर रहे थे, इसलिए मैंने आपकी क्लास में जो है सहारा लिया पीपीटीज वगैरह का। तो क्लास आपको कैसी लगी सभी विद्यार्थियों को कमेंट करना है, और एक कमेंट और करना है कि विद्यार्थी सभी के सभी क्या चाहते हैं, हाथ से लिखकर पढ़ाएं और क्लास कैसी लगी। जो क्लास को बाद में देखे कमेंट करना है कि हिस्टोरिकल बैकग्राउंड से पढ़ाओ गुरुजी, मैं टॉपिक लगवा रहा हूँ आज ही। जैसे इवेंट लगेगा सभी के सभी लाइक कर देंगे, प्लस कर देंगे। आप बोर नहीं होंगे तो मैं भी बोर नहीं होऊंगा। आपके कहने पे टॉपिक पढ़ा रहा हूँ बेटा। अगर जो जो ने बोल रहा है ना सर ये पढ़ाओ संविधानी विकास, और अगर वो नहीं आए ना तो बेटा तुम सोच लेना, भगवान तुम्हें माफ नहीं करे फिर, क्योंकि ये टॉपिक थोड़ा वैसा है, टेढ़ा है, इसलिए मैं इसको पढ़ाने में थोड़ा सा बच्चों का इंटरेस्ट कम होता है, लेकिन मैं आपके कहने पे पढ़ा रहा हूँ तो आप इसे ध्यान से पढ़ेंगे, ठीक है। इसे ध्यान से पढ़ेंगे, कोई बच्चा इसमें कोई कंजूसी नहीं करेगा। कल सभी को क्लास में आना है, सभी को। मैं दोनों का मिक्सचर रखूंगा, हेडिंग रखूंगा यहाँ पर पीडीएफ में, और आज से लिखूंगा हिस्टोरिकल बैकग्राउंड। सभी के सभी कमेंट करेंगे, सभी को आना है क्लास में, किसी कोई मंजूरी कोई भी वो नहीं है। हिस्टोरिकल बैकग्राउंड शुरू कर रहा हूं आपके लिए, ठीक है। सेरो सभी विद्यार्थियों को कल आना है। अभी मेरा टेलीग्राम चैनल का नीचे लिंक दिया है, आप इसे ज्वाइन कर लो, इन्फॉर्मेशन मिल, मिल जाएगी। टेलीग्राम चैनल का नाम है जीएस विद Karan Chaudhary. मेरी मेहनत कैसी लगी, आपको कोई डाउट है तो आप और पूछ लेना, कोई भी डाउट हो। आज हमने बेसिक शुरू किया है। देखो पॉलिटी में अगर आप चाहते हो कि इसको बहुत इंटरेस्टिंग बनाए और इसे हजारों बच्चे देखें, अगर आपको ऐसा पसंद है तो संविधान सभा पढ़ाने दो। संविधान सभा में ऐसी चीजें पढ़ाऊंगा मैं कि हजारों बच्चे मजबूर हो जाएंगे देखने के लिए कि पॉलिटी में मास्टर पढ़ा क्या रहा है, क्योंकि संविधान सभा की मेरी नई रिसर्च है, स्वराज से मेरी नई रिसर्च है, और नई रिसर्च में आप यकीन मानोगे कि ऐसी चीजें मैं पढ़ाऊंगा जो लक्ष्मीकांत, परीक्षावाणी, घटना चक्र किसी किताब में आपको नहीं मिलेंगी। मैं खुद जो रिसर्च कर रहा हूँ वो संविधान सभा पे कर रहा हूँ, तो यहाँ से ऐसी कुछ नॉलेज आपको मिलेगी जो कि आपको कहीं देखने को नहीं मिलेगी। तो यहाँ से अगर आप शुरू करोगे और अगर हिस्टोरिकल बैकग्राउंड को अगर आप बाद में कर लें तो आपको बड़ा मजा आएगा, ये मैं बताना चाह रहा हूं। फ्री मिलेगा, हाँ ये फ्री बैच है, सारा बैच फ्री है, ठीक है। इसका एक ही तात्पर्य है कि हमारे बहुत सारे टीचर ये कहते थे कि हम Karan Sir आप पॉलिटी पढ़ाते हो, आपकी क्लासेस देखते हैं, हमें एक दो टीचर मिले, अनअकैडमी में पढ़ाता हूँ, अनअकैडमी वन में गया था तो एक दो अध्यापक मिले मिले एक सर हैं शुभम गुप्ता, वो मुझे मिले, क्या पता है वीडियो देख रहा हूँ मेरा भाई, बाद में देखे, पॉलिटी पढ़ाता है, काफ़ी नाम है। बोला कि Karan Sir मैंने ना आपकी पॉलिटी बड़े अच्छे से देखी है और मैं ये चाहता हूँ कि आप प्लीज़ पढ़ाओ कि कुछ नई डायमेंशन निकल कर आए। तो बहुत से ऐसे अध्यापक गण भी हैं, बहुत से विद्यार्थी हैं मेरे जो पढ़ाते हैं, तो उनके लिए बैच है कि आप एक नई चीजें बच्चों को पढ़ाओ, एक नया लेवल पढ़ाओ। इतनी सारी गलतियां लोगों ने कर रखी है संविधान सभा की पहली बैठक, दूसरी बैठक, तीसरी बैठक, नौ दिसंबर, दस दिसंबर, नौ दिसंबर, ग्यारह दिसंबर, तेरह दिसंबर, ये कंफ्यूजन ही कंफ्यूजन है। इतने सारे कंफ्यूजन है संविधान सभा के मामले में, किसने क्या कहा, कौन कब बोला, संविधान सभा में पहली बार कौन कब बोला, क्या हुआ, कौन सी महिला कहाँ निकल गई, कब आई, कौन हटा, संविधान सभा में क्या क्या वाचन हुए, संविधान सभा की बैठकों में कंफ्यूजन है कि नौ तारीख को हुई, दस तारीख को भी हुई थी, ग्यारह को भी हुई थी, बारह को भी हुई थी, तेरह को भी हुई थी, चौदह को हुई थी, लगातार हुई थी। हम लक्ष्मीकांत में पढ़े, लक्ष्मीकांत ने क्या किया, आपकी नॉलेज को समेट दिया है। तो अभी विद्यार्थी उससे बाहर नहीं सोचना चाहता, वो सोचता है कि लक्ष्मीकांत ही सब कुछ है। तो मेरी इस क्लास का एक पर्पज है कि लक्ष्मीकांत की डर को बाहर निकालना, कि लक्ष्मीकांत एक कन्फाइंड किताब है। लक्ष्मीकांत जी अभी नहीं है, स्वर्गीय हो चुके हैं, भगवान उनकी आत्मा को शांति दे, उन्होंने बहुत अच्छा काम किया है, लेकिन अब एक नई रणनीति की आवश्यकता है। लक्ष्मीकांत ठीक है, लेकिन आजकल यूजीसी नेट का पेपर चल रहा है, तो यूजीसी नेट के पेपर में बच्चे मुझे फोन करते हैं पॉलिटिकल साइंस वाले, एक क्वेश्चन लक्ष्मीकांत से नहीं फंस रहा है, एक क्वेश्चन जो है लक्ष्मीकांत से पेपर में नहीं आ रहा। तो लक्ष्मीकांत यूपीएससी के लिए ठीक है, पीसीएस के लिए भी आरएएस में लक्ष्मीकांत फ्लॉप है, आरएएस में क्वेश्चन नहीं फंस रहे लक्ष्मीकांत से। तो अब कोई नई डायमेंशन की आपको आवश्यकता है, और ये क्लास स्पेसिफिकली कोई यूपीएससी के लिए तो है नहीं मेरी, सिर्फ यूपीएससी वाले पढ़े, सारे बच्चों का मुझे ध्यान देना है जो रीट दे रहे, यूजीसी नेट दे रहे, या कोई बहुत ही फैक्चुअल एग्जामिनेशन सपोज करो यूपी पीजीटी कोई बच्चा दे रहा है, अब यूपी पीजीटी दे रहा है, यूपी टीजीटी दे रहा है, या कोई जुडिशरी का पेपर दे रहा है, जज का एग्जाम दे रहा है, तो जुडिशरी वाले जो बच्चे हैं उनमें लक्ष्मीकांत सफिशिएंट नहीं है, वो लुल कर जाती है किताब। तो there lot of things that have to be discuss now.
और गलती की बात नहीं, गलती तो अलग चीज़ हो जाती है, वो तो अमेंडेबल है। Laxmikanth is excellent book for UPSC examinations, क्योंकि हर कोई बताता है, मैं भी बता रहा हूँ। बट अगर आप तैयारी किसी और एग्जाम की कर रहे हो यूपीएससी के अलावा, तो लक्ष्मीकांत सफिशिएंट किताब नहीं रह जाती है। तो हम बात करेंगे बहुत सारी चीज़ों के बारे में। मैं चाहता हूँ इसमें बहुत सारे ऐसे कमेंट आए लोगों के कि करण चौधरी जो पढ़ा रहा है ये डेटा कहाँ से, डेटा सही है कि नहीं है, या ये डेटा कहाँ से लिया गया है। तो मैं रेफरेंस भी दूंगा उसमें, नीचे हमारी क्लास में रेफरेंस रहेगा कि संविधान सभा के इस वचन से, कॉन्स्टिट्यूशन लाइब्रेरी से, संविधान सभा के आ, हमारे जो सेंट्रल हॉल से कौन सी कौन सी पुस्तकें मैंने अध्ययन करी है, या क्या क्या डायमेंशन जो मैंने एक्सप्लोर करी है, that can be lead you in the future. This class is not only for competitive examinations. ये क्लास सिर्फ कोई प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी के लिए नहीं है। अपार्ट फ्रॉम द प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी, या बीए करोगे, एमए करोगे, पीएचडी कर रहे हो, लॉ कर रहे हो, तैयारी कर रहे हो जुडिशरी की, यूजीसी नेट दे रहे हो, आरएएस दे रहे हो, रीट दे रहे हो, बीपीएससी दे रहे हो, यूपीपीसीएस दे रहे हो, कुछ भी आप दे रहे हो, तो every examination must be flourish with this class. आप एसएससी दे रहे हो, क्योंकि देखो क्या है, संविधान सभा में नई चीजें, और अगर संवैधानिक विकास की बात करोगे तो लिमिटेड दायरा है, उसमें क्या सत्तर तिहत्तर का एक्ट आया तो आया, तो सारी किताबों ने उसे एक्सप्लोर कर रखा है। बी एल फाड़िया की, सॉरी मैं बी एल ग्रोवर की बात करूं, सारी किताबों ने संवैधानिक विकास को निचोड़ दिया है, लेकिन संविधान सभा पर रिसर्च नहीं करेगी। डॉक्टर दिनेश गहलोत साहब जो हैं, राजस्थान जोधपुर यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर हैं, उनके उत्कर्ष क्लासेस में काफी सारे वीडियोस आते रहते हैं, and is excellent teacher, I respect him. Doctor Dinesh Gehlot is doing exceptional job in the field of polity and I really respect Doctor Dinesh Gehlot. Apart from Doctor Dinesh Gehlot, उनको छोड़कर not a single teacher on YouTube. बाकी सब तो क्या है कि वही सब बच्चों को जनरल चीजें पढ़ा दे रहे हैं, वही पेपर में आती भी हैं कि लक्ष्मीकांत, ल्यूसेंट, एनीबडी यार, including doctor Khan, whatever the people are teaching on the YouTube channels, they teach general topics जो रेलवे में आते हैं, एसएससी में आते हैं, लेकिन डायमेंशन थोड़ी चेंज हो रही है अभी। त्रिपाठी एजुकेशन अब हाँ चेंज करेंगे, हम बताते हैं हम क्या लेके आते हैं कल, हम कल की बात करते हैं, और हर टॉपिक पे क्लास वन क्लास टू डला रहेगा, ठीक है। तो इसीलिए आप इस क्लास को बड़े इंजॉय के साथ पढ़ें, बड़े इंजॉय के साथ क्लासेस को देखें और कुछ नया आपको सीखने को मिलेगा इसमें। हम कोशिश करेंगे, आज तो काफ़ी सारी चीज़ इसमें छूट भी गई हैं जो मैंने डाली थी, वो स्लाइड्स के अंदर देखने को मेरे को नहीं मिली हैं, but I I somehow I deliver to you people, ठीक है। तो let's let's do a great job. इस बार अच्छा प्रयास करेंगे और आपके एग्जाम में काम भी आएंगी चीज़ें ये। सेकंड क्या होता है कि कभी भी किसी परीक्षा की तैयारी करने के लिए ऐसा नहीं है स्पेसिफिक क्लास से आप बीपीएससी पास करोगे तो उसके बाद आपको पढ़ना नहीं है। मेरा पर्पस बिल्कुल भी ऐसा नहीं है।
मेरा पर्पज है कि आप बीपीएससी पास करके एसडीएम बन जाए, डीएसपी बन जाए, उसके बाद भी आप ये सोचें कि हाँ Karan sir ने पॉलिटी पढ़ाई थी, पॉलिटी पढ़ता हूं मैं और मेरी पॉलिटी सारे बैच में सबसे स्ट्रांग है। आप जब किसी जिले के अधिकारी हो, राज्य के अधिकारी हो, तो आप तब भी पॉलिटी पढ़ते रहें। कॉन्स्टिट्यूशन है ना, अच्छा सब्जेक्ट है, उसका इंटरेस्ट आपको पैदा करना है। नहीं इतना पढ़ाने की जरूरत थोड़ी ना उसके लिए, डीएसपी बनने के लिए, एसडीएम बनने के लिए इतनी जरूरत नहीं है। आपको बेसिक लक्ष्मीकांत पढ़नी है, आप बन जाओगे। आपको गुरुजी फिर एसडीएम ही बनना है, बाकी हमें जरूरत ही नहीं है। तो अगर जरूरत नहीं है तो फिर ये फिर फिर आप नॉर्मल पढ़ लो। फिर मैं बेसिक बेसिक कराता हूँ, वो आपको चीज़ें सफिशिएंट है आपके लिए। हाँ, क्लास पूरी तरह कंप्लीट रहेगी और एक कंटिन्यूस क्लास चला करेगी। इस क्लास को मैं शौक से पढ़ाऊंगा लोगों को ये समझाने के लिए कि पॉलिटी सब्जेक्ट है क्या। अभी आपका दायित्व है कि पॉलिटी को फैलाना, ठीक है, ओके। और जो भी मैं पढ़ाऊंगा उस पर एक परसेंट भी डाउट नहीं करना है किसी को भी। बहुत रिसर्च के साथ मैं चीजें लेके आ रहा हूं आपके बीच में, जो अगली बार से लेके आ रहा हूं चीजें। जीके सर कह रहे हैं कि मैं आपकी पॉलिटी पढ़ के बच्चों, बहुत सारे हैं। देखो मेरे को पहले लगता था ये चीज़, लेकिन जब मैं शिवम सर से मिला या और लोगों से मिला, जिन्होंने मुझे कई टीचर मिले जिन्होंने पॉलिटी पढ़ाई और मेरे से ज़्यादा उनके व्यूज़ हैं यूट्यूब पे, बस समहाउ दे रेस्पेक्ट है। उन्होंने कहा कि Karan sir you are doing good job, मैं जो भी है मैं ठीक है यार। तो फिर मेरे को लगता है कि कुछ कंटेंट अच्छा देना चाहिए, भले किसी के ज़्यादा व्यूज़ आ जाएं, मुझसे ज़्यादा व्यूज़ आएंगे लोगों के, because they have different kind of skills, they have big channels actually to teach actually. But अगर एच सी वर्मा आज फिजिक्स के टॉप टीचर हैं तो नोबडी कैन से फिजिक्स वाला अलख पांडे कितने भी व्यूज ले आए यूट्यूब पे, but H C Verma is top teacher of physics. तो somehow your efforts never goes waste, ठीक है। Legends are always respected in society. तो will try to do something different actually in this class, will give you something different. धन्यवाद जी देव जी, ठीक है। तो चले फिर अब जॉब करें, बढ़िया सा कुछ काम करते हैं। व्हाट द टाइम नाउ, कितना टाइम हो गया भाई? डेढ़ घंटा हो गया मैं। ओ माय गॉड। कल से क्लास हमारी एक घंटे की रहेगी, हम रात को जल्दी सोया करेंगे, आप भी सोया कीजिए और फिर अच्छे से आपको पढ़ाएंगे। We respect you with the core of heart. Thank you Tripathi education, धन्यवाद। यूपीएससी लेवल की ही पढ़ाना please. Sonia what you saying यार, यूपीएससी लेवल से हाई है ये level, why you are telling me UPSC, we respect you with the core of, thank you thank you. उससे अच्छा पढ़ाएंगे हम आपको, आप कैसी बात कर रही हो जी, ठीक है। Thank you Bhaskar, thank you to all of you, love you guys. प्यार से जुड़ो और लाइक कर दो, दोस्तों को लेके आया करो। और मेरा मतलब ये नहीं है कि आप दोस्तों को लाओगे तो मेरे को लगेगा कि मेरी वॉचिंग, यार I don't care about it, I am seriously telling you, मुझे इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। हाँ एक चीज से मुझे फर्क पड़ता है, मैं आज आपको दिल से बता रहा हूं, मेरे को फर्क पड़ता है कि थोड़ी मतलब आपकी मेहनत जो है ना, जैसे बच्चे पढ़ रहे हैं तो मतलब हाँ उनको पता होना चाहिए कि हम पढ़ा रहे हैं, आप पढ़ो तो बेनिफिट मिलेगा आपको। बीएसटीसी की मैराथन ली सर मैंने पचास क्वेश्चन आए थे सर, थैंक्स, थैंक यू भाई, थैंक यू। इसमें और भी कुछ होंगे हमारे ऐसे विद्यार्थीगण जो अच्छा पढ़ाते हैं। थैंक यू, लव यू यार, डू ग्रेट जॉब, अच्छे से पढ़ाओ, पढ़ो, मस्त रहो, ठीक है, बिंदास रहो, बढ़िया से रहो, कुछ अच्छी रिसर्च करते हैं। इस क्लास के लिए मेरे को भी तीन चार घंटा पढ़ना पड़ेगा डेली, इतना आसान नहीं है। आप सोच सकते हो कि इतना आसान हो कि चीज़ों को आकर बता दो और ऐसे ही कर दो। उत्कर्ष में जब पॉलिटी पढ़ाई थी तो मेरे को अच्छे से याद है कि कई बार मेरे पास कई बार उत्कर्ष से कॉल आया कि यार दिस फैक्ट को चेक करो, काउंटर चेक करो। तो कई बार ऐसा हुआ कि कई सारे एडवोकेट ने आ, बोला कि ये फैक्ट गलत है, इसको रिकाउंटर करो, कैसे हुआ। तो कई बार मेरे को बहुत मज़ा आया था कि यार ये इतने सारे लोग क्लास को देखते हैं, एडवोकेट वगैरह वगैरह। लेकिन इस बार मैं सोच रहा हूँ कि इस बार उन लोगों को, उससे मेरा इतना एक्सपीरियंस नहीं था, व्यूज आए, अच्छा हुआ, मेहनत करी थी बहुत ज़्यादा, लेकिन इतना एक्सपीरियंस नहीं था। तभी इतने लंबे समय के बाद मैं दोबारा से आपके बीच में आया हूँ टू पॉइंट ओ लेकर। सौरभ कुमार राज, चलो गुड नाइट है, thank you, love you guys. अभी सभी लाइक करके जाना, कल का सेशन है, कल के सेशन में आना सभी के सभी, और कल अपन पढ़ेंगे एक नया टॉपिक बिंदास।